ये मेरा पहला ही podcast है। मतलब ये कोविड आया ही मेरे लिए था,
बंदा मतलब हार ही नहीं मान रहा है यार, जाते ही ठीक हो गया एक डॉक्टर के पास
मैं हार गया। सर्जरी के लिए बोल दिया था और वेट तो अब उठाना ही नहीं है।
जिंदगी भर।
हाँ, जिंदगी भर।
अच्छा,
चार बंदे स्ट्रेचर पे लेके आ रहे हैं,
तो नहीं हो पाएगी अब, तो छोड़ देंगे।
खड़ा होना ही भारी हो गया था।
आंखों से सबके आंसू भी टपके हुए।
लाइफ में सिवाय ठगी के कुछ नहीं किया। ये इतना क्यों पूछा यार, कुछ ना पर जान सौदा दुख में बहुत खाया।
<laughs>
मैं ये तो बेवकूफ है, पहले भी दूसरे बेशरम थे, आज भी बेशरम है। <laughs> थोड़ी थोड़ी मनी तेरे जैसी सुन रहे हो।
परफेक्ट। <laughs>
<laughs> जो ये रसगुल्ले लावे ना उन खातिर है यार, कुछ भी कर,
कुछ भी करके कुछ भी दाव पे लगा सकते हो उसके लिए।
हमारे पास सब कुछ लगा रखे है, कुछ है भी ना हमारे तो।
Hey guys, welcome to the brand new podcast, Hustlers Hive. And in this podcast, we're gonna bring hustlers from all around the world, not just from India. And today we have our first brand new episode. और जिनको हम आज लेके आ रहे हैं उनके बिना तो ये podcast फर्स्ट एपिसोड हमारा पॉसिबल ही नहीं था। And we are bringing the monster mass of India and monster cop of India, हमारे बड़े भैया none other than Rao Narender Yadav.
Ram Ram भाई सारे भाइयों ने और आपके दर्शकों ने राम राम, और आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने मुझे यहाँ इनवाइट किया,
बड़े भैया आपका धन्यवाद, आप हमारे यहाँ पे आए, हमारी खुशनसीबी है।
आपने इतने प्यार से बुलाया, इनवाइट किया, तो मुझे बहुत खुशी हुई।
आप हमारे घर के बंदे हो यार, कैसे ऐसे कैसे खुशी क्या है, आपको तो आना ही था, लड़के बुलाते वैसे नहीं आते तो।
हाँ आप बिल्कुल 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 आना था, और ये वैसे भी आना था और ये नया एक्सपीरियंस भी लेना था, क्योंकि इससे पहले तो मैंने ऐसा कुछ किया नहीं, शायद शायद podcast, हाँ podcast, ये शायद पहला, शायद क्या है, ये मेरा पहला ही podcast podcast है।
हाँ जी, podcast. हाँ हाँ,
तो देखते हैं कैसा जाता है।
कैसा लग रहा है भैया हमारी मेहनत, हमारा सेटअप कैसा लग रहा है?
नहीं, सेटअप बिल्कुल एक नंबर का सेटअप है, कोई कमी नहीं है सेटअप में। लेकिन मैं पहली बार देख रहा हूँ ऐसा, मतलब बहुत अच्छा लग रहा है।
हम्म,
और चलो आज मुझे भी इस बारे में पता लग गया है कुछ, और आगे देखते रहेंगे।
हाँ
<laughs>
ठीक है। आप कैसे हो भैया, कैसी चल रही है जिंदगी?
देख लो आपके सामने हो, बिल्कुल फर्स्ट क्लास चल रही है भगवान की दया से, बिल्कुल लाइफ जो है स्मूथ जा रही है। अभी बार मेरी प्रैक्टिस अच्छी चल रही है, मेरी डाइट, मेरा रूटीन ठीक है, कोई भगवान की दया से कोई इंजरी नहीं है।
हम्म,
और जैसे होता है ना कि मतलब एक चारों तरफ एक रिंग सी होती है बंदे के, ठीक है, वो मतलब वो रिंग में ये पॉजिटिव हो रही है, बिल्कुल पूरी की पूरी पॉजिटिव, कहीं कोई एक परसेंट भी नेगेटिव नहीं है उसमें।
हाँ जी,
तो बहुत अच्छा जा रहा है अभी। जो अभी का समय है वो बहुत बेस्ट है मेरी बॉडी बिल्डिंग टाइम के लिए।
सब एक फ्लो में चल रहा है चीजों में।
जैसा मैं चाह रहा हूँ उस तरफ फ्लो जा रहा है। एक तो ये होगी भाई विपरीत दिशा में जा रहा हो, स्ट्रगल करना पड़ रहा हो, ठीक है, पहले काफ़ी स्ट्रगल किया है, लेकिन अभी का जो टाइम जा रहा है भगवान की दया से मेरा बिल्कुल स्मूथ जा रहा है।
हम्म।
जैसा माइंड सेट करके उठता हूँ ना, और फिर जब सोने लगता हूँ बेड पे और ऊपर की तरफ देखता हूँ भगवान की तरफ, तो ये निश्चित मतलब एकदम ये होता है ना, जैसे बोलते हैं ना कि मतलब हाँ कर लिया आज का दिन, आज का दिन, आज का दिन मैंने जीत लिया है।
हाँ हाँ। सुकून की नींद आती है कि पूरा दिन मैंने। हाँ।
जो मैं सुबह उठ के जो मैंने सोचा था ये करना ये करना ये करना, और जब बेड पे लेटता हूँ तो रिपीट करता हूँ ना, क्या किया क्या किया क्या किया, टिक लगाता हूँ, भाई ये सोचा था डन, ये सोचा था डन, ये सोचा था डन।
हम्म हम्म, हाँ जी। हाँ जी।
और जब सारे टिक हो जाते हैं ना, उस दिन बड़ी सुकून की, बड़ी चैन की नींद आती है कि हाँ एक भी कांटा नहीं लगा है। तो ऐसे दिन जा रहे हैं कि लगभग कोई बाई चांस कोई एक कांटा लगता है भाई, कोई भी किसी भी कारण से हो जाता है, लेकिन मोस्टली सारे टिक होते हैं।
हम्म हम्म, हाँ जी। हाँ।
तो मतलब एक दिन को जीतने का सुकून पता है, अगले दिन की एनर्जी भरता है
हम्म।
कि भैया आज का दिन मैंने जीत लिया और कल का भी जीत लूंगा मैं, कोई बड़ी बात नहीं।
कॉन्फिडेंस बिल्ड।
कॉन्फिडेंस आता है बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये आपको पता है बॉडी बिल्डिंग एक दिन का, एक साल का, ये सदियों का गेम है ये, ठीक है।
हम्म हम्म,
इसमें मतलब दिन तो मैंने बहुत बड़ा कह दिया, हर मिनट जीतनी पड़ती है,
हाँ जी।
हर घंटा जीतना पड़ता है, और फिर दिन आता है, वो दिन जीतना पड़ता है।
हम्म
एक घंटे डाइट मिस कर दी तो मैं हार गया,
हम्म
एक घंटे में वर्कआउट में हंड्रेड परसेंट नहीं दिया मैं हार गया।
हम्म।
एक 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 घंटा जीत जीत के फिर पूरा दिन जीता जाता है।
नाइस। मेरे को मेरे को अब और ज़्यादा इंस्पिरेशन मिल रही है कि आपसे मैं डेली इंस्पायर होता हूँ, आपसे मतलब मेरी ब्लेसिंग है कि मैं भैया को इतने दिन से जानता हूँ और मैं डेली इनसे इंस्पायर होता हूँ।
<laughs> हाँ,
बट अब और ज़्यादा मेरे को डेली मतलब रोज़ ही मेरे को ऐसा लगता है कि यार किस इंसान से मतलब क्या इंस्पिरेशन।
हम्म, क्या
अब पहले से तो बात कर रहे तो बंदे है ना, रोज़ बात कर नॉर्मल लगता है, पर मेरे को रोज़ ही।
हाँ, कई साल हो गए हम द- जानते हैं एक दूसरे को यार,
हाँ, पर मेरे को आज फिर ऐसा ही लग रहा है यार, आज भैया ने क्या।
कि नहीं जान पाया आप।
हाँ नहीं जान नहीं पाया।
<laughs>
और मतलब अमेज मेरे को और वो कर रहे हो आप, और फैसिनेट कर रहे हो और वो कर रहे हो कि यार इतना इंस्पायरिंग बंदा, इतना मतलब मेरे को फील हो रहा है कि यार मैं इतना ब्लेस्ड हूँ कि मैं भैया से रोज मिल पा रहा हूँ, उनसे सीख पा रहा हूँ, लर्निंग ले पा रहा हूँ, कि इतनी ब्लेसिंग्स है मेरे ऊपर। तो मेरे को बड़ा अच्छा आज फिर अच्छा, आज बहुत अच्छा, फिर दोबारा बहुत अच्छा लग रहा है।
दिखता तो नहीं कि आप मुझसे पूछोगे तो आपको हम्म, होपफुली कि कुछ मिलेगा। जैसे अब आप बिजनेस में हो, इसमें हो, अगर मैं आपसे बात करूंगा तो मुझे भी अब ऐसी ऐसी चीज़ निकाल के, क्योंकि जो आदमी करता है ना, जो आदमी लड़ता है, उसी को पता है मैदान में क्या हो रहा है, कहाँ गड्ढा है, ठीक है, कौन सा तगड़ा है, किससे कैसे लड़ना है, ठीक है, किस सिचुएशन में किसको कैसे हराना है।
हम्म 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 हम्म, हाँ जी। हम्म।
तो बाहर बैठा तो क्या हराएगा और क्या जीतेगा।
चलो अब आपने स्ट्रगल्स की बात करी, तो स्ट्रगल्स की ही बात करते हैं कि अब हालांकि मैं टच में हूँ, बट मैं फिर भी एक ऑडियंस के पर्सपेक्टिव से, जो हमें सुन रहे हैं उनके पर्सपेक्टिव से, फिर मैं दोबारा जानना चाहूँगा कि आपने दो हज़ार अठारह में मिस्टर इंडिया जीता, फिर दो हज़ार उन्नीस में जीता, उसके बाद सिर्फ मैं देख रहा हूँ कि आपने सिर्फ एक कंपटीशन खेला और अनफॉर्चुनेटली वो भी अच्छा नहीं गया।
हम्म। हम्म,
तो हम फास्ट फॉरवर्ड, हमारे पास बहुत टाइम है <laughs> पर मेरे को सब पता है, मैंने तो बहुत क्लोजली देखा है, बट मैं चाहता हूँ कि वो चीज़ें लोगों को और पता लगे और उनको वो चीज़ें पता लगे कि क्या स्ट्रगल, क्या चीज़ें फेस करनी पड़ रही हैं, और उसके बावजूद भी एक बंदा मतलब हार ही नहीं मान रहा है यार।
आप थे तो सही मेरे साथ। <laughs> हम्म,
मतलब कितने मेजर सेटबैक्स, कितने मेजर चीजें हो चुकी हैं और उसके बावजूद बंदा लगा पड़ा है।
देखो,
मैं वही इंस्पिरेशन की, वही तो मैं ब्लेस्ड की फीलिंग बात कर रहा हूँ कि मैं क्लोजली देख पा रहा हूँ कि वही मेरी ब्लेसिंग है कि मैं क्लोजली देख पा रहा हूँ और लोगों को वो पता नहीं है। तो मैं चाहता हूँ कि उनकी लाइफ भी और इम्पैक्ट हो, उनको और इंस्पिरेशन मिले लाइफ में लड़ने की और आगे बढ़ने की। तो धीरे धीरे चलेंगे और धीरे धीरे पूरी जर्नी को जिएंगे दोबारा कि हमें और कि कितने दुख दर्द से हम निकले हैं और और उसको फिर और उससे हमने क्या इंस्पिरेशन ली है।
हम्म, बिल्कुल।
तो दो हज़ार उन्नीस में आपने दोबारा बैक टू बैक दो टाइटल जीते, मिस्टर इंडिया I B B F. उसके बाद फिर क्या जर्नी स्टार्ट हुई, क्या मतलब क्या चीज़ें हुई और क्या हुआ, हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे।
देखो, दो हज़ार उन्नीस के गेम के बाद दो हज़ार बीस का गेम था, उसकी भी मैंने बहुत अच्छे से प्रिपरेशन की थी।
हम्म
ये इंस्टा पे मेरे फोटोग्राफ भी है उस पर।
मेरे हिसाब से लाइफ की आपकी बेस्ट फॉर्म।
हाँ मैं, हाँ लाइफ की तब तक की मतलब सबसे बेस्ट फॉर्म थी।
हम्म
लेकिन एक हफ्ता पहले कोविड के कारण, कई कई बार तो है ना, बंदा जब इतनी तैयारी करता है ना, तो कई कई बार तो ये सोचता है कि मैं भी कई बार ये सोच चुका हूँ कि भाई मतलब ये कोविड आया ही मेरे लिए था, क्योंकि लाइफ की मेरी बेस्ट फॉर्म थी।
हम्म
अगर उस साल स्टेज पे चढ़ने का अगर भगवान मौका देता ना, तो मतलब मैं भी खुश होता, पब्लिक भी खुश होती देख के ऐसा पैकेज।
हम्म
तो चलो कोई नहीं, वो तो फिर कोविड के कारण फिर थोड़ा सा ना।
हम्म। मैं एक बार फिर कट करूंगा दो हज़ार, मैं एक बार, क्योंकि मैं क्लोजली देख रहा था तो मैं थोड़ा सा आपको और बताना चाहूँगा कि आप पिक्चर्स उठाना Instagram से भैया के या फिर और कहीं से भी, दो हज़ार उन्नीस एंड दो हज़ार बीस, और मैं आपको पूरी बॉडी भी एनालाइज करने की नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूँ जस्ट क्वाड एक पार्ट उठाना और प्लीज कंपेयर करके देखना ये क्या मैसिव चेंज था, क्या चीज़ थी वो, मतलब क्या चीज़ निकल के आई थी कि इंटरनेशनल।
हम्म हम्म, हाँ बिल्कुल।
उसके बाद मेरे को कॉन्फिडेंस आया था, उससे पहले तो मैं झूठ नहीं बोलूँगा भैया, देखो मैं आपको पता है मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड रहता हूँ, उससे पहले मेरे को लगता है कि हाँ I B B F खेल रहे हैं भैया, बहुत बढ़िया, I B B F जीतना भी बहुत बड़ी अचीवमेंट है, लोगों सालों से लगे हुए हैं, बट उस चेंज को देख के मेरे को अंदर से एक आस जागी थी कि हाँ अब कुछ जो हम चाह रहे हैं वो हो सकता है, जिस लेवल पे हम ड्रीम कर रहे हैं वो लेवल अचीव हो सकता है। एक क्वाड प्लीज, एक क्वाड चेक करके देखना।
हम्म।
तो फिर
आ, लेकिन तब तो मेरा तो वो ना था, मेरा तो सिर्फ ये था कि एक बार इंडिया में ही एक बार और गेम खेलूँ।
हम्म
लेकिन फिर उसके बाद फिर वो होने के बाद फिर मैंने अच्छा खासा गैप दिया उसमें, क्योंकि उस बार बहुत हम्म, मतलब बहुत डोमिनेट किया था मैंने।
हम्म हम्म
तो फिर मैंने हम्म, शायद चार पाँच महीने का गैप दिया था।
हाँ, तो आप मार्च में I think हमारा कंपटीशन प्लान था दो हज़ार बीस, और चौबीस तारीख को, बाईस तारीख, बाईस तारीख को था कंपटीशन, बाईस या चौबीस मार्च को, हाँ पंद्रह तारीख को लॉकडाउन लग गया था।
हाँ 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 हाँ। ऐसा था इक्कीस बाईस ऐसा था। और हम्म, शायद दस बारह के आसपास लगा था।
हाँ मेरे को शायद याद है कि पंद्रह तारीख के आसपास लॉकडाउन लग गया था, एक से दो वीक का ही सिर्फ गैप था और पीक पे चल रही थी सारी चीज़ें और सब बहुत खुश थे और सब बहुत मोटिवेटेड थे, और एकदम से न्यूज़ आई तो सब एकदम से बिखरा सा हुआ लग गया कि एकदम से जिंदगी से बिखर गई।
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। आ, मैं सिर्फ मैंने प्रैक्टिस ख़त्म ही की थी जब ये लॉकडाउन की न्यूज़ आई थी उस दिन।
<laughs> हम्म हम्म हम्म
मैंने प्रैक्टिस ख़त्म की थी, फिर एक दोस्त है वहीं जिम में साथ प्रैक्टिस करता था, उससे घर गए और एक किलो बेसन के लड्डू और एक लीटर अ, छाए, छाछ बोलते हैं जिसको, वो हाँ लस्सी, वो लेके मैं भाई वो लिया।
हम्म हम्म, हाँ जी, लस्सी। हम्म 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 हम्म, जैसी न्यूज़ आई।
और अ, हाँ जैसे मैं भाई अब तो ख़त्म।
हम्म हम्म।
फिर अपना छत पे बैठ के पूरा एक किलो लड्डू और एक लीटर वो दुख।
<laughs> दुख में आंसू <laughs> आंसू के साथ लड्डू और बेसन के लड्डू और लस्सी पिए।
हाँ दुख में, हाँ, दुख में बहुत खाया फिर उन्होंने उस दिन।
हाँ। <laughs> तो दुख में बहुत खाया।
<laughs> हाँ।
नहीं, मैंने खुद, मेरे को याद है वो मोमेंट, मेरे को याद है कि शायद सेम डे या एक दो दिन बाद मैं आपसे मिल, मतलब आपकी गाड़ी जा रही थी और मैं सामने से चल के आ रहा था, तो इमीडिएटली मैंने हाथ करके रोका हूँ, भैया क्या अब क्या कंपटीशन कैंसिल हो गया?
हम्म हम्म हम्म
मैं मैं बड़ा क्यूरियस था क्योंकि न्यूज़ तब तक आउट नहीं हुई थी कि ऑफिशियली I B B F ने बोला नहीं था कि कंपटीशन नहीं होगा।
हम्म
लेकिन आपने बताया कि आपकी बात हुई आगे और कंपटीशन तो नहीं होगा, तो मैं मेरे को चेहरा अब भी फ्रेश मेरी मेमोरी में बिल्कुल फ्रेश है, आपकी वॉइस कि वो कितनी बिखरी हुई वॉइस थी और कितना बिखरा हुआ वो चेहरा था।
हम्म। हाँ,
मतलब अभी भी मन दुख हो जाता है जब भी रिफ्रेश है वो मेरे दिमाग में अभी भी। वो आप गाड़ी में बैठे हुए थे, ऑलमोस्ट आंखें आपकी नम थी और वॉइस बिल्कुल बैठी हुई थी।
हम्म। देखो, तीन महीने, साढ़े तीन महीने बहुत लंबा टाइम पीरियड है अगर आप तैयारी करोगे तो।
हाँ जी। हम्म
उस दौरान इतना सब कुछ स्ट्रिक्ट होता है भाई, डाइट है, सारा शेड्यूल, मतलब उस मतलब प्रॉपर डिसिप्लिन में रहना पड़ता है।
हम्म।
और फिर इतना मतलब लास्ट टाइम पे आपका ये मिले कि भाई है ही नहीं कुछ भी, खेलना ही नहीं है, तो दर्द तो होता है। या तो स्टार्टिंग में ही वो हो जाए यार कि भाई नहीं होगा, करे ना वो, और एक बार करने के बाद और बिल्कुल एक हफ्ता पहले जब सब कुछ रेडी है और फिर ये मिले तो फिर बंदा डिप्रेस तो होता ही।
तो इस चीज़ से आपको रिकवर होने में कितना टाइम लगा फिर?
रिकवर नहीं बोलेंगे इसको, मैं इसको एक क्या नाम दूंगा मैं इस टाइम पीरियड को, रिकवरी तो नहीं थी, बस ये था कि हाँ मतलब थोड़ा सा है ना अपना मूड फ्रेश करना था।
हम्म। तो उसमें कितना टाइम लगा आपको कि वो ये दिमाग से ये दुख निकलने में?
मेरे को <laughs> मेरे को लगे तीन से चार महीने।
<laughs> तीन से चार महीने।
हाँ, वो उस टाइम फिर बहुत खाया बहुत पिया, घूमना तो मैं इतना वैसे पता ही है मैं ज़्यादा घूमता फिरता तो ट्रैवल का शौक नहीं है।
हम्म। ट्रैवल का शौक नहीं है। <laughs> हम्म
हाँ, बस यही जो अराउंड दिल्ली और एन सी आर में जो जैसे सिस्टर है मेरी, उनके वहाँ चला गया बस।
हम्म हम्म हम्म।
बस ये है चार महीने बाद।
फैमिली मैन हो आप पूरा पक्का। सिस्टर्स मतलब अच्छा है, ये बढ़िया है कि आप दुख थे तो।
हाँ, मोहल्ले मेरे पास देखो bodybuilding के अलावा, अब bodybuilding करता हूँ तो टाइम दे नहीं सकता, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
अगर मैं ये नहीं कर रहा हूँ, रेस्ट मोड में हूँ, तो फिर इनको ही रिलेशनशिप को थोड़ा सा स्ट्रोंग करते हैं।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, फैमिली को टाइम दो, जो सिस्टर है उनको थोड़ा बहुत काम है, भाई, बड़े भैया हैं उनका थोड़ा हाथ बढ़ाओ, ठीक है।
हम्म।
तो ये सब चीज़ें चलती रही चार महीने।
कितना बड़ा सपोर्ट पिलर है आपकी फैमिली आपके लिए, या फिर वो आपको नीचे खींचते हैं?
<laughs>
<laughs> नहीं करना नहीं करना, ऑनेस्ट ऑनेस्टली बता दो सबको।
नहीं नहीं, देखो स्टार्टिंग में तो नहीं किया था बिल्कुल भी।
हम्म। कब तक कब तक आपको स्ट्रगल करना पड़ा, फैमिली के से लड़ना पड़ा इसके लिए?
फैमिली से तो बहुत ज़्यादा वो, क्योंकि फैमिली मेरी भी खुद की फैमिली स्टैंड हो गई थी जब तक तो, मतलब शादी भी हो चुकी थी, बच्चे भी हो चुके थे, उसके बाद ही मतलब देखो एक है ना, हमारे इस समाज में है ना bodybuilding को पता नहीं कि गलत तरीके से से रिप्रेजेंट किया हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
अरे कि भाई ये तो पता नहीं पाउडर खाते हैं, एक तो सप्लीमेंट का है ना, पाउडर बना दिया और भाई इंजेक्शन लेते हैं, ये करते हैं वो करते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
तो इस उससे हर फैमिली ये सोचती है यार कि इनसे दूर रही तो ठीक है, सपोर्ट नहीं किया।
हम्म।
मैं तो फिर बिना बताए करता था ये। फिर पहला टाइटल मिला दो हज़ार अठारह में मिस्टर इंडिया का। तो हाँ, घर के मतलब बाहर को जो बंदे थे ना, गांव के पड़ोस के, और जो रिश्तेदारी में थे, जो बच्चे थे जिन्हों जैसे भाई जी मेरी सिस्टर है, भाणजी बड़े हो गए थे उनके पड़ोस के, और जो हमारे गांव में है उनके पड़ोस के, जो हमारे मेरे मामा है, मेरे मामा के लड़के जो है वे मामा को बता रहे हैं कि भाई इन्होंने ये जीता है।
हम्म। हम्म। अब बड़ों को तो इस बारे में पता नहीं हुआ, पर बच्चे बहुत ज्यादा पता है कि कितनी बड़ी अचीवमेंट।
बड़ों को, हाँ बच्चों को नहीं, बच्चों को पता था, बच्चों ने अपने जैसे बड़ों को से, मेरे भांजे ने सिस्टर को बताया, मेरे मामा के लड़के ने मामा मामी को बताया कि भाई वो Narender था और उसने ऐसे ऐसे जीता है।
हम्म।
तो फिर उनका भी पापा के पास फ़ोन आया यार कि भाई उन्होंने उसने वो जीता है ये और वो। तब घर वालों को जाके ये यकीन हुआ कि हाँ ये कर रहा है, कुछ ना कुछ ठीक कर रहा है, जो इतना नाम होया है, चारों तरफ से फ़ोन आ रहे हैं, तो मतलब ठीक ही काम कर रहा है, गलत नहीं कर रहा है।
हम्म। <laughs>
<laughs> फिर उसके बाद सपोर्ट आना स्टार्ट हुआ कि हाँ ठीक है।
दो हज़ार अठारह के बाद फिर आपके साथ होगी फैमिली।
हाँ, फिर फैम दो हज़ार अठारह से फिर गांव में आया तो फैमिली वालों ने ही, पापा ने बहुत बढ़िया से गले गले लगाया।
स्वागत।
और भाई जो एक हमारा रिवाज होता है दादा के वहाँ जाके माला वाड़ा रेस, सब कुछ अच्छे से हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर उसके बाद से ठीक है।
सबसे बड़ा एक सपोर्ट पिलर क्या था आपका? मतलब एक फैमिली में एक मेंबर होता है ना कि जो थोड़ा सा आप गलत भी हो जाओ पर आपकी साइड हल्का सा ले लेते हैं, यार नहीं कोई बात नहीं, तो वो कौन है फैमिली में?
हम्म।
या मम्मी पापा भाई बहन, मतलब कौन एक ऐसा बंदा है जो आपसे नंबर वन गलत भी करता तो आपको बचाने के लिए खड़े होते हैं <laughs> पिटने से?
फैम <laughs> ये मेरी सबसे छोटी सिस्टर है, वो मेरी मतलब मैं उनके वहाँ भी गया जब यहाँ <laughs> मैं पढ़ाई में इतना ठीक तो था नहीं, ठीक है, यहाँ फेल हो गया था, फिर मैं सिस्टर के वहाँ चला गया था।
हम्म हम्म हम्म।
तो मेरी छोटी सिस्टर है, उनसे मेरा ज़्यादा लगाव है और उनका मुझसे थोड़ा ज़्यादा लगाव है।
हाँ, हाँ, हाँ,
चार सिस्टर है मेरी, तो सबसे जो छोटे वाली है वो ज़्यादा सपोर्टिव है।
ओके। हाँ हाँ। ओके। बाकी सब पीटते थे आपको?
हम्म। <laughs> हाँ, ये लाला पीटते मतलब मानते थे, लेकिन बहुत ज़्यादा कन्विंस कर, करना, हाँ
हम्म। कन्विंसिंगली नहीं मानते थे। हम्म हम्म
ये होगा, ये ऐसे करना, ये ऐसे करना, उन्होंने फिर नहीं है मतलब बहस के बाद यकीन उठता था या फिर करने के बाद यकीन होता था।
हम्म हम्म
तो
लेकिन वो आपके साथ हमेशा खड़ी रहती हैं।
हाँ हाँ, उनसे बता देता था कि हाँ चल ठीक है, तू कह रहा है तो ठीक ही होगा, ये सब चीज़ें।
हाँ, उनको सबसे ज़्यादा ट्रस्ट है आपके ऊपर, और वो आपने खैर प्रूव भी करके दिखाया।
<laughs> हाँ ठीक है।
तो शायद उनको सबसे ज़्यादा खुशी हुई होगी जब आपने टाइटल जीता होगा कि हाँ मैंने अपने भाई को सपोर्ट कराया तो मेरी बातें ठीक थी।
हम्म। <laughs> हाँ कोई <laughs> आ, मतलब प्राउड तो होता ही है देखो थोड़ा सा, है ना।
<laughs> हाँ जी, थोड़ा क्या आपने बहुत चीज़ें अचीव करी है, तो
हाँ, फिर जो वो दी- दीदी है, फिर सिस्टर सिस्टर को भी मतलब उनके जो थे वहाँ जो रहते थे, तो वहाँ आस पड़ोस के जो है उनके बच्चे बोलते थे अरे कि भाई ये आपका भाई है, ये आपका भाई
हम बाहर वालों को इतना प्राउड हो रहा है तो वो तो हम्म हम्म हम्म, तो और उनका और कद ऊपर कर दिया आपने।
है। हाँ, हाँ,
<laughs> नहीं सही है। तो फिर हम दोबारा उस पे जाते हैं।
हम्म,
तो कंपटीशन से तीन से चार महीने में आपको रिकवरी लगी, आपने फैमिली को टाइम दिया और वो चीज़ किया।
हम्म।
फिर चार महीने बाद आपका क्या माइंडसेट रहा और क्या आपने सोचा कि यार चार महीने बाद अब बॉडी बिल्डिंग करनी है, छोड़नी है, क्या प्लान था फिर उसके बाद?
देखो अ, एक बात तो ये बता दूं, मैं दो हज़ार चौदह के बाद दो हज़ार बीस में मेरा ये सबसे ज़्यादा अ, लंबा टाइम पीरियड था कि मैं मतलब अलग रहा हूँ एक्सरसाइज से, दूर रहा हूँ।
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि इस दौरान मैंने मतलब जिम वगैरह बिल्कुल एक नॉर्मल लाइफ बिताई है।
हम्म।
ठीक है, हाँ अब मैं बिल्कुल ठीक हो गया था कि हाँ अब दोबारा से स्टार्ट करते हैं, नए सिरे से स्टार्ट करते हैं। थोड़े वो डिसीजन लिए कि जैसे अब I B B F में नहीं खेलेंगे।
ओके, तो दो हज़ार बीस के बाद आपने स्विच करने का सोच लिया था?
हम्म हम्म हम्म। हाँ, स्विच करने का सोच लिया था कि अब इस फेडरेशन में नहीं खेलेंगे, अब हम olympia में जाने की ट्राई करेंगे।
ओके। अच्छा, उस सेट बैक ने आपको और आगे दे दिया पुश।
<laughs> अब हम उस तरफ काम करेंगे।
<laughs>
तो ये डिसीजन।
ये आपको रियलाइज कब हुआ कि मैं उस स्टेज पे स्टैंड हो सकता हूँ? वो प्रेप में आपने देख लिया अपने आप को, या मतलब उस दो हज़ार बीस की प्रेप ने आपको कॉन्फिडेंस दिया या उसके बाद आपको कॉन्फिडेंस आया?
हाँ, दो हज़ार मेन तो दो हज़ार बीस की जो मेरी प्रेप थी, जो रिजल्ट निकल के आया था ना,
हम्म
उससे मुझे कॉन्फिडेंस मिला कि हाँ कुछ कर सकते हैं। और दूसरी बात ये है, सेम जगह है, सेम हर बार वहीं खेलना
हम्म।
मेरी फितरत तो है नहीं। ठीक है, हाँ ये आगे बढ़ना है, ज़रूरी ना है कि भाई ज़रूरी कोई है एक जगह भाई, मान लो मैं तुझे हरा देता हूँ
एक स्टेप आपको आगे बढ़ना था। हम्म
तो बस तुझे ही पकड़े रखूं, जब भी तू बोले तो ना हरा दूं।
हाँ, नया चैलेंज।
हाँ, फिर दूसरा दूसरा भी तो है भाई दुनिया में, उसने पकड़ ले, उसने हरा के दिखा, जब बेरा लगेगा कि दम है कि है नहीं।
हम्म। तो फिर आपने सोच लिया कि अब तो मेरे को फेडरेशन चेंज करनी है और आगे बढ़ना है। तो फिर आपने चार पाँच महीने के बाद गोल बना लिया, फेडरेशन चेंज करनी है, आगे कॉम्पीट करना है।
हम्म। नहीं, ये जो रेस्ट मोड में गया था ना, ये रेस्ट मोड तो था ही, साथ प्लानिंग का टाइम भी था ही
ओके।
कि भाई क्या करना है अब आगे। रेस्ट तो ले ही रहे हैं, लेकिन आगे पूरा प्लान करना था ना यार कि भाई आगे क्या करना है।
हम्म।
भाई रेस्ट तो ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद प्लान करूंगा तो और टाइम वेस्ट होगा उसमें। रेस्ट भी होगा और अपने रेस्ट भी हो गया, और जो बीच में प्लानिंग टाइम मिला आपने प्लानिंग करते रहे क्या करना आगे क्या नहीं करना।
तो सेटबैक ने उस उस कंपटीशन के कैंसलेशन ने आपको पीछे ले जाने की जगह और आगे मोटिवेट कर दिया और आगे धक्का मार दिया।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
चलो, फिर आपने नेक्स्ट शो क्या प्लान करा?
नेक्स्ट यही था कि भाई शेरू होगा।
ओके, Sheru classic खेलना था।
हाँ, Sheru classic का खेलना था, इक्कीस में खेलना था मैंने, जुलाई वाला।
ओके।
हम्म, लेकिन अब भगवान को शायद कुछ और मंजूर था कि इंजरी इतनी आ गई बॉडी में। जैसे ही मैंने चार महीने बाद अपना वर्कआउट स्टार्ट किया, मेरे पहले तो बैक इंजरी हो गई।
हाँ हाँ। ओके।
बैक इंजरी मतलब हल्की थी बैक इंजरी, इतनी ज़्यादा नहीं थी कि मैं वर्कआउट कर सकता था।
हाँ हाँ।
मैंने फिर उसको
वो क्या रीज़न था उसको, कैसे हुई वो बैक इंजरी?
बैक इंजरी हुई थी मेरी, ये थोड़ा जर्क लग गया था, मैं बेंट रो कर रहा था, बेंट रोइंग, वो तो उसमें हो गया था।
ओके। हाँ हाँ।
मैं सोचा थोड़े दिन होगा, हो जाता है कई बार, पहले भी कई बार हो चुका है, मैं हो जाएगा ठीक, थोड़ा सा रेस्ट देंगे और हो जाएगा ठीक।
ओके। हम्म,
तो मैंने एक्सरसाइज कंटिन्यू रखी।
हाँ।
फिर वो बैक से कोई नर्व थी वो दब गई और वो नीचे तक आ गया, वो पूरा मतलब पैर
पैर तक पेन पहुंच गया वो।
पैर तक नीचे तक पेन पहुंचा, काफ तक।
ओके।
फिर मैंने ध्यान दिया, मैं भाई ये तो कुछ हो रही है।
ठीक है। तो फिर वो आपको वो मतलब आपने रेस्ट मोड में आ गए बिल्कुल, आपने एक्सरसाइज छोड़ दी उसके बाद?
हम्म फिर फिर छोड़नी पड़ी एक्सरसाइज फिर दोबारा से।
ओके।
हाँ, फिर दोबारा से छोड़ दी, डॉक्टरों को दिखाया, उसका वो करवाया।
जाते ही ठीक हो गया एक डॉक्टर के पास या फिर?
ना ना, जाते ही ठीक है सारे डॉक्टर, मैं दिल्ली एन सी <laughs> दिल्ली एन सी आर में जितने भी डॉक्टर थे ना, सबके पास धक्के खा लिए।
<laughs> मेरे को ये बात पता है इसलिए मैं उनको बोल रहा हूँ। <laughs> हम्म।
डॉक्टर ने तो बोल दिया था कि भाई वो होगा, या तो वो कुछ इंजेक्शन वगैरह का बोला था उन्होंने, या तो ये लगेगा, अगर इससे हो गया तो ठीक है, नहीं तो फिर आपकी सर्जरी होगी। और सर्जरी के लिए बोल दिया था, और वेट तो अब उठाना ही नहीं है।
सर्जरी के लिए बोल दिया था। जिंदगी भर?
हाँ, जिंदगी भर।
अच्छा।
हाँ, मैं ये तो बेवकूफ़ है <laughs> मन मन में।
<laughs> अच्छा।
हाँ, मगर ये तो आ, कि ये ये पता नहीं है किसको क्या बोल रहा है क्या।
<laughs> जी।
कमर टूट जाए तो टूट जाए भाई, वेट तो उठाना ही है।
अच्छा।
आ, फिर धीरे धीरे मैं कईयों के पास गए, फिर सबका लगभग सेम साइज जवाब था। फिर एक भाई ने बताया, एक ने, वो भी उसके भी सेम प्रॉब्लम थी, वो हालांकि इस फील्ड से नहीं है और वो नॉर्मल ज़िंदगी जी रहा है, लेकिन उसको भी पेन हो गया था।
हम्म हम्म। ओके।
तो उसने बताया यार कि भाई वहाँ चला जा, मेरे भी हो गया था और वो ज़रूर ठीक करेगा।
क्या कहाँ गए वो भी बताओ लोगों को, शायद किसी और, भगवान ना करे कोई और इससे स्ट्रगल कर रहा हो तो वो भी उससे फ़ायदा उठा सके।
तो यहाँ है सरिता विहार, दिल्ली में ये जो सरिता विहार है अपोलो हॉस्पिटल के पास,
ओके। हाँ हाँ। मतलब प्रोफेशनल डॉक्टर हैं या फिर अपने वो देसी वैद्य हैं, क्या है वो?
वो भाई लिमिटेड है।
<laughs>
<laughs> लिमिटेड मतलब भाई वो देसी, अगर उससे लगेगा कि भाई देसी दवाई से अगर ये दर्द कम है, अगर टाइम है बंदे के पास, ठीक है, तो वो देसी देता है।
हम्म हम्म।
अगर उसे लगा भाई ज़्यादा पेन हो रहा है या है, तो एक दो टैबलेट वो वैसी भी दे देता है, एलोपैथी की भी, कोई इतना वो नहीं है।
ओके।
हाँ,
मिक्स एंड मैच करके बंदे को।
बंदे को ओके कर देता है उसको, और बिल्कुल सस्ते में।
ओके।
हालांकि कोई भाई नहीं पूछेंगे भाई कितना महंगा, क्या फीस, भाई कोई इतनी ज़्यादा उसकी फीस नहीं है, ठीक है।
हाँ। क्या फीस है उनकी?
शायद ढाई सौ रुपये है शायद, मैं एग्जैक्टली नहीं पता मेरे तो भाई वो ऐसे वो बोला कि मैं एज ए एथलीट है तो मेरे को तो उसने ऐसे लिया नहीं ट्रीट, मतलब फीस नहीं ली थी, और कि आप ठीक हो जाओ वो अच्छी बात है।
मात्र ढाई सौ रुपये। ओके। ढाई सौ। Okay okay ओके.
तो उन उसने उन्होंने मेरे को एक महीने में ओके कर दिया था,
ओके. एक महीने में?
एक महीने में वो।
एक महीने पहले डॉक्टर कह रहा था आपको सर्जरी करानी पड़ेगी, और उन्होंने एक महीने में,
हाँ हाँ यही, और उसने उन्होंने बोल दिया था कि भाई तेरी प्रॉब्लम है ये है ये है, ठीक है, और एक महीने में तू कर लिए जो तने वेट करना है, ठाना ठूना खेलना कूदना कुछ कर लियो, लेकिन एक महीना रेस्ट कर ले बस।
मतलब
रेस्ट भी मतलब कति ये नहीं अरे हाँ घूम फिर और ये कर, जो एक दो एक्सरसाइज हम बता दें वो कर लियो और ठीक होगा,
उसके बाद और अब अब तक आपको कोई प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं?
कोई प्रॉब्लम नहीं। दो बार उसके बाद मेरी दो बार प्रॉब्लम हो चुकी है, ठीक है, थोड़ा दर्द, प्रॉब्लम नहीं, मतलब मुझे लगता था कि हाँ वैसा ही कुछ दर्द है, तो उन्होंने टैबलेट दे रखी है, वो आधी ही लेनी है, पूरी भी नहीं।
हम्म हम्म।
<laughs> नहीं, पेन किलर नहीं है वो,
क्या पेन किलर है, क्या है वो? और उससे आप फिर परफेक्टली फाइन हो जाते हो?
उसको आधी टैबलेट को ले सोते टाइम पे लेके सो जाओ, सुबह तक अगर ज़्यादा है तो एक बार और लेनी पड़ेगी, मतलब एक टैबलेट में नॉर्मल दर्द
हाँ हाँ। हम्म।
गायब,
मतलब एक तो है दर्द गायब, एक वो मतलब वो चीज़ ही गायब जिससे दर्द हो रहा है, रिकवर मतलब हाँ भाई पेन किलर ले लेते हैं हम भाई दर्द, लेकिन वो जैसे ही चौबीस घंटे बाद फिर स्टार्ट हो जाएगा पेन किलर का, तो वो तो दर्द कोई वैसे जड़ से मिटाती है।
रिकवर ऐसा फील होता है कि नहीं होगी। हम्म। यार मेरे को थोड़ा शॉकिंग लग रहा है कि एक डॉक्टर एम बी बी एस, शायद एम बी बी एस क्या एम डी होगा शायद वो, आप जब गए थे कि स्पेशलाइजेशन होगी उसकी इस चीज़ में, वो कह रहा है कि सर्जरी।
हम्म। बहुत दूर मैं गया जब, बहुत दूर दूर से आ रहे थे उसके पास बंदे, झांसी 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 कहाँ है झांसी, वहाँ से बंदा आया था।
हम्म हम्म हम्म।
और ये तो मेरे आंखों की बात है कि चार बंदे उसको स्ट्रेचर पे लेके आ रहे हैं और फिर वापस गया है, मतलब कंधों पे दो, मतलब चार बंदे लेके आए हैं, दो तो तुरंत हटा दिए थे उसके, दो के सहारे वापस गया वो।
<laughs>
<laughs>
चलो शायद ब्लेसिंग है उनके ऊपर भगवान की, उनका टच और फील ऐसा है कि वो, क्योंकि एक पढ़ा लिखा क्वालिफाइड एम डी डॉक्टर, उनको डिमीन करने के लिए नहीं है, बट अगर वो कह रहा है कि सर्जरी करवानी पड़ेगी, ज़िंदगी में वेट ही नहीं उठा सकते, और फिर आप एक महीने में रिकवर, और शायद क्या पता वो आपकी will power और आपकी एनर्जी और आपकी मन <laughs> positivity.
हाँ हो सकता है। हम्म हम्म। हाँ will पावर है। हाँ then फिर है ना इस, इस उसमें सिचुएशन में बंदा भगवान को भी तो बहुत मानने लग जाता है।
हाँ।
<laughs>
हाँ, जब फंसते हैं तो भगवान की शरण याद आती है।
हाँ तो भगवान के शरण में भी गया भाई मैं, ठीक है, अ, तो फिर हो गया मैं ठीक
हाँ। ओके। तो आपका फिर इस वजह से आपका दो हज़ार इक्कीस का कंपटीशन आपको छोड़ना पड़ा जुलाई दो।
ना। फिर फिर मैं सोचा कि हाँ अभी तो तो जुलाई तक है, मैं कर जाऊंगा।
अच्छा, ये कौन से महीने की बात है?
हाँ ये है दिसंबर की बात है।
दिसंबर की बात है।
हम्म।
ओके। फिर हमने जुलाई।
भाई देखो मार्च में वो हुआ, अप्रैल मई जून जुलाई रेस्ट किया मैंने, अगस्त सितंबर अक्टूबर ये मेरी इंजरी में लिकड़ गए।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म, ओके। हाँ हाँ। ओके।
फिर नवंबर से मैंने फिर दोबारा तैयारी, मैं को अब तो जुलाई का है कर लेंगे तैयारी।
हाँ हाँ।
नवंबर से स्टार्ट की, दिसंबर में आते आते मेरी राइट नी की लिगामेंट चली गई।
अच्छा, सिर्फ दो महीने में?
हाँ दो महीने में।
ओहो, किसकी नज़र लगी थी आपको?
<laughs> पता नहीं बैक टू बैक कई इंजरी हुई मेरे को।
फिर नी के लिए आपने स्ट्रगल किया, वो वो
फिर हाँ फिर नी के नी के लिए स्ट्रगल किया, दिसंबर अ, में हो गया था। फिर ये मेरा नी ठीक हुआ मार्च में जाके,
ओके। फिर टाइम शॉर्ट रह गया था, फिर पॉसिबल।
टाइम शॉर्ट रह गया। और फिर मार्च अप्रैल में मेरा हो गया राइट शोल्डर इंजर्ड। <laughs>
क्या किस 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 बंदे की नज़र लगी आपको ये बताओ?
मेरे को नहीं पता किसकी नज़र लगी,
<laughs> शो और ये नी की इंजरी और शोल्डर की इंजरी हुई मतलब आपकी गलती से हुई, कैसे हुई है ये, अपने आप अराइज हो गई है?
पता नहीं धीरे धीरे अपने आप महसूस होने लगे कि ये है, मतलब कुछ हो रहा है।
ट्रेनिंग मिस्टेक की वजह से नहीं हुई है?
हाँ
ट्रेनिंग गलत एक्सरसाइज करने की वजह से नहीं हुई है?
या उसकी वजह से हुई है?
ये कहना मुश्किल है, पता नहीं क्यों।
ओके।
मतलब एक एक तो होगा ट्रेनिंग का, तो मैं बोल दूंगा ट्रेनिंग है भाई, एक, एक दिन मैंने ट्रेन किया, अगले दिन से इधर स्टार्ट हो गया हो, ऐसा कुछ था नहीं।
हम्म हम्म हम्म।
धीरे कभी दर्द महसूस होता, कभी नहीं होता, फिर ऐसा होगा कि भाई होने लग गया महसूस धीरे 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 धीरे, फिर बढ़ गया। तो ये हाँ।
तो फिर आपने मार्च तक नी आपका ठीक हुआ, तो फिर आपको शोल्डर ने परेशान कर दिया मात्र एक महीने बाद, एक से दो महीने।
हम्म हम्म है, ए, ए, एक महीने बाद ही
ठीक है, तो फिर उसको रिकवर होने में कितना टाइम लगा?
शोल्डर को रिकवर होने में लग गया मेरा एक महीना से डेढ़ महीना।
एक से डेढ़ महीना वो लग गया।
हम्म
अब मैं जानना चाहता हूँ कि पहले आपका बैक, फिर नी, फिर शोल्डर, इस ड्यूरेशन में कितना मुश्किल था आपको अपना मोटिवेशन अप रखना, और मतलब आपका इस पीरियड में मन हुआ कभी यार छोड़, अब तो नहीं हो पाएगी, अब तो छोड़ देंगे?
हम्म हम्म शोल्डर नहीं है। देखो कई बार आता है ना, कई बार ये हो जाता है, इतना दर्द हो जाता है, बार बार इंजरी, बार बार इंजरी होती है ना, इंजरी होती है, तो ये लगता है कि भाई नहीं अब बॉडी चलेगी नहीं।
आपको ये हो गया था bodybuilding थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा मेरे लिए।
हाँ, कि बैक टू बैक मेरी इतनी इंजरी हो गई थी, और मतलब फिर है ना मन ऐसा हो जाता है ना, नेगेटिविटी घेर लेती है इंसान को।
हाँ जी, हाँ जी।
फिर थोड़ा भी कुछ ऐसा गलत खा लो, ये खा लो, पेट खराब,
ओके।
सिर में दर्द हो जाए कभी भी, मतलब एक तरह ऐसे जैसे बीमार नहीं हो जाता है वैसा हो गया था मैं तो फिर।
हाँ हाँ। हर जगह से डिप्रेशन, नेगेटिविटी,
हर जगह ऐसे ये यार वो फलाने। लेकिन फिर भी कभी कभी ऐसा दिन होता था कि सोचता था यार बस एक बार ठीक हो जाए, भगवान एक मौका दे दे, एक बार तो फिर से करना है स्टार्ट।
मन वही, दिमाग वही।
<laughs> हाँ, दिमाग वही, लेकिन शरीर ने मतलब देखो परेशान तो किया, लेकिन फिर साथ भी यही दे रहा था। मैं चलो इतने दिन साथ दिया है ना शरीर ने, भाई कब से कर रहा हूँ मैं, दो हज़ार बारह से मैंने ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी थी, अब दो हज़ार बीस में आके इक्कीस में आके इन, इसको इंजरी हो रही है, मगर इतने दिन साथ दिया, अब शायद मुझे इसका साथ देने की ज़रूरत है, ले ले जितना टाइम लेना है, तेरी हर बीमारी हर परेशानी हर दुख को दूर करूँगा, और फिर इसके बाद फिर लड़ेंगे।
हम्म, हाँ। ओके। <laughs>
<laughs> तो भगवान ने इसी सुनी, धीरे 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 सारा सब कुछ ठीक हुआ, मतलब थोड़ा पॉजिटिव होने लग गया सब कुछ, ठीक है।
शोल्डर इंजरी के बाद फिर परेशानी दूर होती हुई चली गई।
हाँ, शोल्डर इंजरी के बाद फिर मैं ठीक होता चला गया, उसके बाद से कोई मतलब नहीं हुआ ऐसी कोई दिक्कत, मेजर मेजर इंजरी नहीं हुई कोई भी।
ठीक। फिर एक डेढ़ महीने, ओके, तो एक डेढ़ महीने बाद आपकी इंजरी शोल्डर वाली ठीक होगी। फिर आपने दिसंबर वाला शो, I think उस साल दिसंबर में हो रहा था शो, दो हज़ार इक्कीस दिसंबर में, वो शो I think plan करा था आपने।
हम्म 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 हम्म। उसमें भी हम लेट हो गए थे शायद, आपको पता है है ना, आपको तो पता है।
हाँ, हम थोड़ा सा, क्योंकि शोल्डर की इंजरी के बाद आपको, मेरे को याद है कि पेट बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा था कि कुछ भी खा रहे थे हजम ही नहीं हो रहा था,
हाँ, इतना टाइम। हाँ, ये और हाँ, ये इंजरी हो गई थी। इंजरी क्या, ये मतलब परेशानी हो गई थी कि जो भी खा रहे थे वो।
हो ही नहीं रहा था। मतलब हर कुछ हमने ट्राई कर लिया कि बिल्कुल हर जगह, पता नहीं कहाँ, विकासपुरी, जनकपुरी, अपोलो अपोलो सब देख मारा हमने।
हम्म हम्म। हाँ, उसमें तो आप भी साथ थे, हर डॉक्टर के पास जो भी बोल रहे थे, हर जगह हर हॉस्पिटल में। <laughs>
वेंकटेश्वर यहाँ बड़ा हॉस्पिटल है, वहाँ भी जाके हम चले गए, पर मतलब समझ नहीं आ रहा वो चीज़ क्या हो रही है।
हाँ, वहाँ भी। ये
हमने बड़े बड़े टेस्ट भी करा लिए, बड़े से बड़े टेस्ट, दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस हजार रुपए के टेस्ट, जो सिर्फ एक टेस्ट के बीस बीस हजार रुपए देने पड़ रहे थे, वो करा के देख लिए, बट उसमें कुछ आ ही नहीं रहा।
बड़े छोटे वो दे, सारा क्लियर।
और ये सबसे फ्रस्ट्रेटिंग सबसे फ्रस्ट्रेटिंग चीज थी कि यार पता तो लग जाए है क्या।
अब प्रॉब्लम हो, हाँ, पता लगे तभी तो इलाज हो।
हाँ, वो पता नहीं लग रहा, पहले ही स्टेप पे फंसे हुए हैं।
पता नहीं, फिर देख लो धीरे धीरे वो अपने आप प्रॉब्लम चलेगी फिर टाइम के साथ।
हम्म।
मैं शायद शायद किसी दवाई ने काम नहीं किया, वो धीरे धीरे अपने आप ही ठीक हो गई।
हाँ, वो आपके पॉजिटिविटी ने, आपके ना हारने वाली सोच ने ठीक कर दिया उसको।
हम्म हम्म हम्म
नहीं तो बंदा हार जाता तो फिर वो शायद ठीक ही नहीं हो पाती।
हम्म। तो देख लो फिर उसका टाइम कहाँ रह गया, फिर फिर हमने ना गलत डिसीजन ले लिया खेलने का,
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। हम सिर्फ और सिर्फ ढाई महीने दूर थे शो से, पर भैया इतने मोटिवेटेड थे क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो गया था स्टेज देखे हुए, और परेशानियां बहुत ज़्यादा हो रखी थी।
क्योंकि टाइम। हाँ। हम्म,
तो ये हो रखा था कि यार अब तो बहुत ज़्यादा चीज़ें हो गई, अब तो मेरे को वो ही चीज़ खुशी दे सकती है <laughs> वो स्टेज खुशी दे सकता है।
हाँ एक बार।
तो हम
हाँ, ये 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 सारी चीजें तो देखो पीछे से गलत होती आई है, इंजरी वगैरह, ये सारी, ये पेट की जो भी दिक्कत हुई, फिर सोने पे सुहागा ये होगा, हमने खेलने का डिसीजन ले लिया।
हम्म हम्म हम्म।
<laughs> ये भी हमारा नेगेटिव था।
<laughs> और वो भी ढाई ढाई महीने में।
हाँ, ढाई महीने में।
हम्म। और वो इतनी जल्दबाजी में तैयारी करी हमने, और भैया फिर इतने मोटिवेटेड थे कि इतनी दूर से मैं, इतने दिन से मैं दूर था स्टेज से, तो मेरे को अपना सब कुछ देना है।
हम्म।
इतना हार्ड ट्रेनिंग, इतनी डेडिकेशन शायद ही मैंने कभी किसी एथलीट में देखी होगी कि सब कुछ दे दिया यार ट्रेनिंग में।
वो वो जो हम्म
बंदा मतलब अपने आप को उस तरीके से बीट कर रहा है।
जुनून हैवी हो गया दिमाग पर, दिमाग से काम नहीं लिया हमने।
हम्म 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 हम्म। दिमाग से काम नहीं लिया शॉर्ट पीरियड में। और फिर हमें ये
लगी रही लगी रही लगी रही, करना है करना है, मतलब
आपकी बहुत सारी बिल्कुल पागलों की तरह ट्रेनिंग, मतलब बिल्कुल ही अगर बॉडी दस रैप मार सकती है तो हमने उसको बीस भी नहीं पच्चीस तक खींचा है।
वरना पागलों की तरह पागल हो गए थे। हाँ। हम्म हम्म।
क्योंकि ये था कि यार अपनी किसी किसी हम एक भी पॉइंट हम लूज नहीं छोड़ना चाहते कि जा रहे हैं तो फेडरेशन इतने टाइम बाद खेल रहे हैं, फेडरेशन चेंज कर रहे हैं, गोल बड़ा था, था कि यार हमें किसी भी एंगल से पीछे नहीं हटना।
हम्म।
वो माइंडसेट से हमने बहुत ज़्यादा बॉडी को अब्यूज, मतलब यूज नहीं अब्यूज कर दिया।
हाँ, अब्यूज कर दिया, बहुत खींच दिया।
<laughs> और का डाइट को ऐसा मैनिपुलेट किया, ढाई महीने काटना है बॉडी को काटना है तो सब डाइट जीरो कर दी, कार्ब जीरो कर दिया।
हम्म। मतलब जो है ना वो था ना कि जैसे जिससे मेरी पहचान है Narender, वो Narender ये हो गया था।
हम्म साइज। <laughs> हाँ।
<laughs> हाँ, तो
आपकी बहुत सारी वीडियोस भी लोगों ने देखी, आपका डेथ फेस देखा लोगों ने कि बिल्कुल वो चीज ही एक अलग बंदा दिख रहा था, वो चीज Narender Yadav वाली चीज थी नहीं, बिल्कुल मुंह सूखा हुआ, बिल्कुल डेड अंदर संक इन।
वो भी। हम्म हम्म
मेरे को पता आप बात भी नहीं कर पा रहे थे।
हम्म।
और वो फिर कंपटीशन,
तो, तो यही कारण था कि हमारे फिर
जुनून ज्यादा सर पे हावी भी नहीं होना चाहिए।
तो वो भी एक मतलब सब कुछ गलत हुआ।
हम्म, वो नेगेटिव, वो टाइम शायद ऐसा चल रहा था,
हाँ, ये वो टाइम गलत था।
टाइम गलत, चीजें हमारे साथ नहीं <laughs> हम गलत नहीं थे।
हम्म, हम गलत <laughs> हम हम गलत नहीं थे भाई।
<laughs> तो फिर मेरे को तो चीजें पता है, बट मैं चाहता हूँ ऑडियंस को भी पता लगे कि वो वहां पे एग्जैक्टली हुआ क्या, क्योंकि हाइप बहुत बड़ी हो गई थी उस शो की, क्योंकि Indian fitness bodybuilding industry के दो महारथी, एक नहीं दो महारथी, बहुत बड़े महारथी वहां पे आ रहे थे।
हम्म हम्म
और I B B F से शायद मेरे हिसाब से इतने बड़े एथलीट ने किसी ने स्विच नहीं करा था, और दो बड़े एथलीट्स ने, ह्यूज नेम्स, सुनील Yadav और Narender Yadav.
हम्म हम्म।
और लोग बहुत ज्यादा एक्साइटेड थे क्योंकि वो राइवल राइवलरी तो खैर नहीं बोलूंगा मैं, मतलब वो एक हेल्दी कंपटीशन वो हमने I B B F पे पहले देखा हुआ था, और वो काफी टाइम बाद हमें Sheru classic के स्टेज पे देखने को मिलने वाला था।
ना ना राइट। हम्म हम्म।
तो क्या क्या रहा वहां पे, क्या कंपटीशन, मतलब वो एक पूरी फील लोगों को बताओ एक बार, क्या हुआ वहां पे।
ज्यादा उसकी मेरी यादें तो है नहीं उसकी कंपटीशन, क्योंकि ये अ,
आप बिल्कुल ही संक इन, वो दिमाग ही नहीं चल रहा था उस उस लेवल पे थे कि कार्ब जीरो है, बॉडी बिल्कुल स्ट्रेस में है।
हम्म, नहीं ये तो है कि वो और उसमें प्रीजजिंग खेला था सिर्फ।
प्री जजिंग में आप फर्स्ट कॉल आउट में थे, मैं थोड़ा सा बता देता हूँ क्योंकि भैया उस टाइम पे इतने इतने ही स्क्वीज्ड इन और इतने ही डिप्लीटेड थे कि दिमाग भी चलना थोड़ा सा भारी हो रहा था और चीज़ें बहुत डिहाइड्रेटेड थी।
हम्म
उन्होंने मतलब अगर पानी नहीं पीना तो वो एक घूंट भी पानी नहीं पी रहे थे।
हम्म
अगर मतलब बिल्कुल ही माइंड इतना था कि नहीं फोकस्ड हूँ, और बहुत ज़्यादा अब्यूज, वही दोबारा चीज़ बोलूँगा, अब्यूज इतना ज़्यादा कर दिया।
हम्म। अब्यूज के लिए था।
प्री जजिंग में हम फर्स्ट कॉल आउट में थे, हमें मेरे का है।
तभी तो कहते हैं भाई ये ये बच्चे पूछते रहते हैं कि भाई कैसे क्या करना है, हम इधर जाएं या उधर जाएं, ये गेम नू ऐसा है वैसा है।
हम्म।
तो इसीलिए बोलते हैं कि इस गेम में तो एक अच्छे कोच का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हमारे पास कोच भी नहीं था।
हाँ।
<laughs> हम सब खुद से कर रहे थे।
<laughs> हाँ, तो वही अच्छे कोच का होना बहुत बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, और लास्ट के दिनों में तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल।
लास्ट का जो एक हफ्ता होता है भाई, वो बिल्कुल अंत होता है, ठीक है, उसमें आपका दिमाग काम करेगा नहीं, ठीक है। आप तो ये ये कर सकते हो कि भाई ये बोला कि ये करना है तो ये कर लिया बस, आपका इतना ही है।
मेंटल स्टेट खराब हो जाता।
हाँ, आपका इतना ही रोल होता है, ठीक है।
हम्म,
तो मैं जो भी आपका ये podcast देख रहे हैं उन सबसे जो एथलीट है, मैं उन सबसे ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ और सजेशन देना चाहता हूँ, अगर आप इस गेम में हो या आना चाहते हो तो पहले एक अच्छा कोच हायर करो, ठीक है, और फिर इस गेम की तैयारी करो। मेरा अब तक का एक्सपीरियंस ये बोलता है।
गलत। हम्म, टेक अवे है वो, बहुत बड़ी मिस्टेक से सीखा है, क्योंकि लास्ट टाइम पे दिमाग चलता नहीं वही।
हाँ हाँ हाँ, क्योंकि अब ये अब लास्ट टाइम पे आप इस स्टेट में होते ही नहीं कि सोच लो कि अब मैं ये हो गया तो ये
हम्म हम्म हम्म। कंपेयर नहीं कर सकते, सोच नहीं सकते, दिखता ही नहीं कंपैरिजन, आंखें धुंधली हो जाती है।
जाती है। हाँ।
<laughs> तो हम वहाँ पे फर्स्ट डे हमने चेक इन किया और रजिस्ट्रेशन किया, और सब शायद वहाँ पे सभी थे, और सोम सर आपको पहले से जानते थे। सोम सर ने मेरे को बताया कि अप्रिशिएट किया कि आ, आप कैपेबल हो और आपने बहुत अच्छा डिसीजन लिया, I think ऐसा कुछ आपसे बातचीत हुई थी।
हम्म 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 हम्म।
और सभी मतलब क्राउड, हमारे पास मैसेजेस और सब कुछ ऐसे इस लाइन
हाँ, वहाँ लाइन लगी हुई थी, लेकिन मैंने सर को बोल दिया, सर मैं
स्टेट में नहीं हो उसमें कि मैं खड़ा ही नहीं हो। <laughs>
हाँ कि मैं लाइन में आके वेट दूँ, मेरी थोड़ी कंडीशन खराब है।
हाँ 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 हाँ, डे वन पे ही हम थोड़ा सा मतलब वो स्टेट थी नहीं, बॉडी थोड़ी बिल्कुल ही हिली डुली हुई थी।
तो वो सब।
तो फिर हमने सेकेंड डे हम पहुंचे वहाँ पे, और तीन चार घंटे में हमारा शायद नंबर आया था वहाँ पे। हमारी कैटेगरी काफ़ी टाइम बाद आई थी, और हम वेट कर रहे थे पीछे बैक स्टेज पे, सिद्धांत भैया और ये सब थे वहाँ पे।
हम्म हम्म, हम्म। हाँ, वेट कर।
तो हम वहाँ पे वेट कर रहे थे स्टेज पे, फिर प्री जजिंग करी, प्री जजिंग में हम फर्स्ट कॉल आउट में थे। तो बॉडी खैर हमें भी पता थी कि उस स्टेट में नहीं है, संक इन हो चुकी है बिल्कुल, पर हम
ये मैं खुद अ, बोल रहा हूँ, मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ इस चीज़ को।
हम्म हम्म
जो मेरा बॉडी बिल्डिंग का कैरियर था ना जब तक का, सबसे वर्स्ट फॉर्म लेके मैं स्टेज पे गया हूँ।
हम्म
ऐसी फॉर्म लेके तो मैं कभी, इससे अच्छी फॉर्म तो मेरी दिल्ली स्टेट में थी।
हम्म
<laughs> मेरे फोटो देख लेना, चेक कर लेना और मैच कर लेना।
हाँ, लेकिन फिर भी फर्स्ट कॉल आउट में थे, भैया नहीं बोलेंगे, मैं बोल रहा हूँ, फर्स्ट कॉल आउट में थे फिर भी Sheru classic के स्टेज पे।
जो मिस्टेक
तो फिर नेक्स्ट डे रात को हम साथ थे, तो रात को कंडीशन और भी वर्स हो रही थी, बट भैया मान नहीं रहे थे हम, क्योंकि हम वर्स कंडीशन देख पा रहे थे कि वो यार उठ के वॉशरूम तक जाना इतना भारी हो रहा था, चीज़ें इतनी हार्ड हो रही थी। हमने बोला कि भैया कोई बात नहीं, आपकी तबीयत खराब हो रही तो आप पानी, वो था क्या, वो डिहाइड्रेशन बहुत सीवियर लेवल पे हो चुकी थी, और वो सॉल्ट और वो सब कुछ, वो वही तो कोच नहीं था हमारे पास, बट भैया के जुनून सवार था यार, मैं वो नहीं करूँगा, डिहाइड्रेट करना, माइंडसेट ये था कि डी बिल्कुल शार्प करना है बॉडी को, पर वो चीज़ें गलत हो गई और कंडीशन रात को बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी।
हम्म हम्म
और फिर अगले दिन तो फिर हमने सबने डिसाइड कर ही लिया था कि यार नहीं, चीज़ें नहीं करनी, नहीं हो पाएगा, मतलब हो नहीं पाएगा, वो बॉडी स्टेट है ही नहीं, भारी हो गया था, भारी हो गया था।
हम्म। हाँ मतलब खड़ा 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 होना ही भारी हो गया था।
बल्कि वो उस डिसीजन के बाद बाकी सब इमोशनल थे, आंखों से सबके आंसू भी टपक रहे थे, क्योंकि सब साथ थे और सबने वो स्ट्रगल देखा था कि किस लेवल तक क्या कर रहे हैं।
चलो। हाँ जब
भैया भी इमोशनल थे, बट डिहाइड्रेटेड इतने थे, उनकी आंखों से नमी नहीं निकल रही थी।
हम्म
जेन्युइनली बता रहा हूँ कि वो आंखों से मन बिल्कुल संकिन था, पर इतना पानी भी नहीं था बॉडी में कि आंखों से आंसू टपक जाए। और बाकी सब मतलब इतने पर, मतलब कंडीशन ही ऐसी थी कि सच्ची में उस टाइम पे नेगेटिविटी बहुत ज्यादा, पता नहीं क्या हावी था हमारे ऊपर, क्या हावी था आपके ऊपर कि वो इतनी कंडीशन, इतनी कंडीशन खराब कभी हुई नहीं।
हम्म,
हर जगह से नेगेटिव, हर जगह से चीजें बहुत बुरी हो रही थी।
हाँ, पूरा मतलब कुछ अच्छा हुआ ही नहीं हमारी।
हम्म हम्म वो वर्स्ट टाइम था, चीजें सब कुछ हमने पूरी अपनी जी जान लगा ली, पर भगवान को शायद कुछ और करवाना था और कुछ देना था।
चलो। हाँ हाँ, ये सारी चीज़ें हुई, मतलब हमारा नेगेटिव टाइम चल रहा होगा, लेकिन नेगेटिव टाइम अब भी ख़त्म नहीं हुआ था।
हम्म हम्म <laughs> बिल्कुल।
<laughs> अब अब भी जारी था नेगेटिव टाइम हमारा, कि ये सब चीज़ें हो गई, इंजरी हो गई, सब कुछ हो गया, गलत डिसीजन ले लिया खेलने का, उसमें फिर गलत लास्ट में आके गलती की बहुत बड़ी, और ये है हेल्थ के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, ये भी गलती गलती कर ली हमने।
हम्म
फिर ये सोचा ये कोच है तो फिर एक कोच हायर करके और सबसे बड़ी गलती कर ली। <laughs> टाइम का लॉस, पैसों का लॉस।
और और हमने, हाँ बिल्कुल बिल्कुल सारी चीजें, और हमने इंडिया के नहीं, हमने वर्ल्ड के बेस्ट कोच सर्च करे और उसमें से एक बेस्ट कोच के साथ।
आपको तो हाँ, बता पता पता आपको पता है। <laughs> वहाँ वहाँ से वहाँ से आने के बाद दिमाग हो गया खराब कि भाई हाँ, गलती पता लग गई कोच की कि भाई आके अब तो कोच हायर करना ही करना है।
हाँ जी, हाँ जी, गलती पता लगी हमें, कोच चाहिए हमें, हाँ। हम्म हम्म हम्म
दोनों बैठ गए, भाई हम कोच हायर करना है, लिस्ट निकाली कौन क्या कितना क्या है।
हम्म
हाँ बता।
वर्ल्ड के बेस्ट नेम्स, वर्ल्ड के बेस्ट नेम्स।
<laughs> हाँ हाँ।
हमने सोचा कि यार कुछ भी हो जाए करना तो, मतलब वो एटीट्यूड तो वही था ना, नेवर गिव अप वाला, करना ही नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल। तब तो और आग लग गई थी कि भाई अब तो हाँ करना पड़ेगा अब तो।
हाँ, और आग लग गई थी। आपका माइंडसेट भी वैसा है और आपको देख देख के हमारा भी माइंडसेट वैसा हो रखा है, इतने दिन से देख रहे हैं तो कि गिव अप तो करना ही नहीं, कितना ही चप्पल घिस जाए, कितना ही कुछ हो जाए।
हम्म। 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 हम्म।
तो हमने वर्ल्ड के बेस्ट कोचेज सर्च करे, फिर उसमें से हमने एक सेलेक्ट करा।
हम्म। अ,
फिर आप बताओ।
ना ना।
<laughs> बताओ बताओ आप बताओ। तो हमने उसमें से एक सेलेक्ट करा कोच, बात करी वाया वाया, क्योंकि डायरेक्ट तो यार ऑब्वियसली लिंक्स नहीं थे, वाया वाया हमने
हम्म। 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 हाँ, भाई ने बात करी क्योंकि इंग्लिश तो मेरी थोड़ी ज़्यादा अच्छी है, उसकी समझ में नहीं आती।
<laughs> तो हमने डायरेक्ट सोर्सेज तो यार हमारे इतने बड़े दोस्त थे नहीं उस टाइम पे, अब तो फिर भी बेटर कंडीशन में है।
हम्म।
तो हमने वाया वाया लिंक जुगाड़ भिड़ा भिड़ा के एक अच्छे बड़े ह्यूज कोच, Olympia टाइटल दिलाने वाले कोच से हमने बात करी, उसको अपना विजन समझाया एंड वो तो बिल्कुल टॉप नॉच उसमें था कि हाँ हाँ it's possible and we will do it and you will be Mister O soon.
हम्म। हम्म।
दो साल की एडवांस पेमेंट दी, दो साल की एक हेफ्टी अमाउंट।
हम्म।
एंड uh, कुछ महीने हम, कुछ महीने क्या, एक ही शेड्यूल हमने <laughs> हाँ, और एक शेड्यूल उन्होंने दिया हमें, हमने यूज़ किया वो, ट्रेन किया उस हिसाब से, डाइट ली, सारी चीज़ यूज़ वो करी।
दस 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 से ऊपर ऊपर। <laughs>
और उसके बाद सर जैसे ही हमने और क्वेरी और आगे बढ़ने की कोशिश करी, सर ने हमें रिस्पॉन्ड करना बंद कर दिया, क्योंकि उनका जिस जो हमारा मीडिएटर था उनकी
हम्म। मैं मैसेज आने का टाइम पीरियड बढ़ता रहा।
हम्म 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 पहले हाँ
पहले मतलब एक हफ्ते में आ जाता था, फिर उन्होंने दो कर दिए, फिर तीन कर दिए।
हाँ फिर बंद आना ही बंद हो गया। और आने का बंद रीज़न ये था क्योंकि जो हमारा मीडिएटर था उसकी उससे बिगड़ गई और हम फंस गए।
हम्म।
हम तो पैसे दे चुके थे, हमारी तो गलती थी नहीं, बट हम उसमें फंस गए, हमारी अमाउंट भी चली गई, टाइम ख़राब हो गया और चीज़ें और वर्स हो गई, बुरा टाइम चालू रहा।
चलो। हाँ।
फिर क्या इशू आया, फिर कोच के बाद फिर क्या माइंडसेट रहा आपका? हम पहुंच गए इसके बाद फिर दो हज़ार बाईस में, दो हज़ार बाईस में आ चुके हैं अब हम।
फिर कुछ। हम्म।
इक्कीस में हमने दिसंबर में किया शो और फिर हम कोच हायर करा, छः महीने मेरे हिसाब से उसमें निकल गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर क्या इशू आया, फिर क्या रहा कि फिर कोच भी छूट गया हमारा।
हम्म।
एक और बड़े कोच ने हमें अप्रोच करा था फ्रॉम कंट्री, और उन्होंने भैया को डायरेक्ट मैसेज करा था,
फिर हाँ, ऑक्सीजन सिम से।
वो भी हाँ जी हाँ जी, शायद हम नाम ना ले तो ठीक रहेगा, बट बड़े कोच ने <laughs> ऑक्सीजन, हाँ हाँ ऑक्सीजन जिम से बहुत बड़े कोच हैं, उन्होंने हमें अप्रोच करा।
हाँ हाँ, नाम नहीं ले, लेकिन ऑक्सीजन सिम से किया था उन्होंने। ऑक्सीजन जिम में तो बहुत से कोच है ऐसे तो बहुत हैं। हाँ,
एंड हालांकि उन्होंने हमें कभी पैसे के लिए नहीं बोला, बल्कि हमने जब फीस के लिए बोला कि सर आप फीस बता दीजिए, क्या पता हम अफोर्ड ना कर पाएँ, क्योंकि हमें पता नहीं था कि इतनी बड़ी फीस हो सकती है।
हम्म। हाँ ना ना, उन्होंने साफ साफ बोल दिया था भाई कोई फीस नहीं है, जितना भी मैं फ्री आपको एडवाइस करूंगा ये।
हाँ। हम्म।
फिर जब एक बार फिर भी फीस के लिए बोला तो उन्होंने बोला जब आप कंपटीशन जीत जाओ उसके बाद देख लेंगे।
उनकी लाइन थी, मैं पढ़ के बताऊंगा, उनकी लाइन थी, I take my money when you become Mister Olympia.
हाँ
<laughs> ये एग्जैक्ट वर्ड्स थे। उन्होंने क्लियरली लिखा था कि उन्होंने सामने से मैसेज करा था कि hello bro, I have never seen the genetics that you have, I have never seen the genetics you are having in Indian guy and you have all the potential to be Mister Olympia. यही था भैया, शायद मेरे को रिमेम्बर है।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हमने उनको बताया कि टू वन टू हमें इंटरेस्टेड है, और उन्होंने बोला कि टू वन टू ही आपके लिए है, क्योंकि आपका बॉडी वेट, हाइट, उस स्ट्रक्चर, मसल बेलीज और वो राउंडनेस उस हिसाब से
हम्म हम्म। हाँ वो मुझे कई मतलब कई दिनों से वो देख रहा था, ऑब्जर्व कर रहा था, हाँ देख- तो जब उसका मैं
अब ऑब्जर्व कर रहे थे, वीडियोस देख रहे थे। हाँ जी। तो अब उस टाइम पे देखो उन्होंने सामने से अप्रोच करा, उन्होंने कभी पैसे भी नहीं मांगे, बट हमने उनको जब दोबारा हम कंडीशन इंजरी, पहले तो इंजरीज चल रही थी, उन्होंने हमें स्टार्टिंग में शायद एक दो शेड्यूल भी दिया, बट इंजरीज की वजह से हम वो फॉलो नहीं कर पाए।
हम्म, हम्म, हम्म,
और फिर हमने जब बुरा इतना टाइम चल रहा था, हमने उनको दोबारा अप्रोच करा तो फिर उन्होंने रिस्पॉन्ड करना बंद कर दिया।
हाँ <laughs> हाँ, कि आप करना ही नहीं चाहते ऐसा कुछ लिखा था उन्होंने।
<laughs> हाँ, उनका इम्प्रेशन, क्योंकि बीच में हम इंजरीज में घुस गए थे तो उन पे इम्प्रेशन ये चला गया था कि सीरियस नहीं है।
हम सीरियस नहीं है।
लेकिन जब हम स्टेट में आए, उस स्टेट में तो हमने जब उनको मैसेज किया तो फिर उन्होंने रिप्लाई करना बंद कर दिया।
हाँ,
तो वो कंडीशन इतनी बुरी थी।
उनकी भी गलती नहीं है।
नहीं नहीं, उनकी गलती बिल्कुल नहीं बोलेंगे, क्योंकि उन्होंने तो अपना दिया, पर वो इम्प्रेस, वो टाइम ऐसा था भैया।
और हाँ। हाँ, वो टाइम हमारा नेगेटिव चल रहा था कि कुछ भी कर लो, अच्छी चीज़ें होनी ही नहीं थी।
हाँ, वो नहीं नहीं है, हर जगह से नेगेटिविटी, हर जगह से।
हम्म।
तो फिर हम आगे दो हज़ार बाईस में, फिर क्या दो हज़ार बाईस का क्या गोल था? हम मिड दो हज़ार बाईस में आ गए थे। दो हज़ार बाईस में फिर आपने प्रेप दोबारा क्या सोचा, क्या चालू करी आपने प्रेप फिर?
बस मिड के बाद से अपना टाइम शुरू।
हम्म हम्म। अच्छा।
हाँ, मैंने सोच लिया भाई ये इंजरी और ये सब बकवास, ठीक है, इनको साइड में रखो, थोड़ा ज़्यादा होता है तो डॉक्टर या उनसे दिखाते रहो, बाकी एक्टिव रहो, ठीक है, जो अपना गोल है उसके टच में रहो,
<laughs> हम्म हम्म हम्म
जिम है करते रहो, थोड़ी ना तो दस के डंबल नहीं लगे तो ढाई के डंबल तो लगेंगे, ढाई के मार के आओ।
हम्म हम्म
मतलब एकदम मतलब इतना स्ट्रोंगली पॉजिटिव हो गया ना मैं कि भाई जाना ही जाना है, वर्कआउट करना ही करना है।
हम्म हम्म
ये नहीं यार कि भाई हैवी करना है, भाई वर्कआउट करना है बॉडी, क्योंकि मतलब इतने दिन बाद तो बॉडी इतने देखो जल्दी बॉडी ढलती नहीं है, लेकिन शुरू में क्या होता है पंप चला जाता है, ठीक है, जो मसल एक्टिव रहती है वो स्क्वीज होने लग जाती है और फिर आदमी डिप्रेशन में आ जाता है कि मैं तो यार कैसा था, कैसा हो गया, कैसा।
हम्म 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 हम्म
मगर पहले इस डिप्रेशन से बाहर आना है।
हम्म हम्म
अब मैंने मेरे ख्याल से अगस्त या सितंबर से फिर दोबारा से वर्कआउट स्टार्ट कर दिया, ना कि कोई कोचिंग ना कुछ और, सिर्फ वर्कआउट और डाइट और थोड़ा बहुत सप्लीमेंट। सप्लीमेंट भी इतना यूज़ नहीं किया था, ठीक है, घर की डाइट और वर्कआउट ये स्टार्ट किया स्टार्टिंग में।
हम्म हम्म, ठीक है। तो फिर आपने खुद से ट्रेनिंग चालू कर दी।
हाँ, खुद से ही।
फिर नेक्स्ट शो आपने कब प्लान करा और अ, फिर आप कोच के साथ ट्रेन कर रहे थे या विदाउट कोच ट्रेन कर रहे थे?
हाँ हाँ, फिर ये धीरे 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 जो भी है, जैसे बोल रहा ना कि हल्के वेट से स्टार्ट किया, तो धीरे धीरे अपने आप बॉडी उठाने लगी वेट, कि भाई नहीं आज तो ये दस का भी हल्का, आज का पंद्रह उठा ले, अगली बार ये नहीं नहीं ये पंद्रह से काम नहीं चलेगा, बीस पे आ जा, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
तो पूरी तरह से ऐसे ऐसे करते करते मैं फिट हो गया। और फिर इसी दौरान भाई अपना एक कुलदीप भाई है, ठीक है, उससे, हाँ उनसे बातचीत हुई फ़ोन पे यार कि भाई क्या चल रहा है क्या नहीं है, मैं भाई ऐसा ऐसा है, तो वो बोले आज हम मिलते हैं बात करते हैं।
हम्म ओके।
फिर उनके पास गया और फिर वे बोले ठीक है वर्कआउट स्टार्ट करते हैं।
फिर आपने उनके साथ ट्रेनिंग चालू करी?
हाँ, फिर उनके साथ ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी मैंने और आगे का गोल सेट कर दिया। उन्होंने बोला अब क्या करना है, मैं करना तो है ही, बॉडी बिल्डिंग करनी है, करना क्या, बॉडी बिल्डिंग करनी है।
करना तो <laughs> ओके।
हाँ बस, तो अब बिल्कुल
पॉजिटिव चल रहा है, बढ़िया चल रहा है चीजें।
पॉजिटिव है, जोश के साथ है, मतलब जोश के बिल्कुल हंड्रेड परसेंट है।
हम्म।
और देखते हैं अब।
लाइफ दोबारा ट्रैक पे है। शनि महाराज की पहले थोड़ी इन पर वो हो रहा था, अ, खींच रहे थे, पर अब उनकी कृपा चालू हो गई है।
<laughs> हाँ हाँ जी, जितना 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 भी वो देखा था ना बुरा टाइम, अब भगवान की दया से उतना ही अच्छा टाइम आ रहा है, ठीक है।
<laughs> हाँ, बुरा टाइम। बिल्कुल। हम्म
और जितने बुरे लोग थे वे स- मतलब आउट हो गए हैं, अब सारे अच्छे लोग अपने पास हैं, चारों तरफ सारे हैं।
हम्म हम्म। सिर्फ पॉजिटिव वाइब, सिर्फ चीजें अच्छी।
हाँ हाँ, सारे दोस्त है, पॉजिटिव वाइब्स है, पॉजिटिव हेल्पिंग हैंड है, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ।
तो जो सारी चीज़ें देखते हैं, मदद करते हैं, कुछ भी ये है, तो सब कुछ अच्छा चल रहा है।
I hope कि और और अब जो हमने, जो आपने, बल्कि मैं, हम तो सिर्फ देख के और थोड़ा बहुत हम जो भी सपोर्ट कर पाए, बट आपने जो भी इस स्ट्रगल को करा है, ये बहुत डिप्रेसिंग टाइम था, मैंने बहुत क्लोजली देखा है और बहुत लंबा टाइम था, मतलब एक दो महीने भी नहीं।
और रिजल्ट भी अच्छे आ रहे हैं। डेढ़ साल डिप्रेशन।
बंदा इसमें इससे निकलने के बाद भी जो आगे निकल गया ना, वो बहुत, उसके लिए बहुत स्ट्रेंथ चाहिए। वो शायद मैं अगर दो साल इतना डिप्रेशन में रह जाऊं तो शायद मैं दोबारा परस्यू ना कर पाऊं उस चीज़ को, वो मैं छोड़ ही दूं।
हम्म।
लेकिन फिर भी आपने करा और अभी आप इतने पॉजिटिव और इतने अच्छे हो तो मज़ा आ गया। और होप सो कि वो पॉजिटिविटी और बड़ी हो, वो और लोगों तक फैले और और वो उसका पॉजिटिविटी का सर्कल बढ़ता जाए। अभी इतना है फिर और बड़ा होता जाए।
हाँ, ये ये ये
वो पॉजिटिव एनर्जीज जो है ना, भगवान की जो एनर्जी है, डिवोशनल है जो एनर्जी है, बहुत जरूरी है।
ये बहुत ज़रूरी है।
वो सर्कल बढ़ते बढ़ेगा तो और मजा आएगा, वो पावरफुल एनर्जी बन जाएगी बहुत बड़ी।
हाँ, क्योंकि हम्म हम्म ए, एक चीज़ पे और ध्यान दिया है ना मैंने, एक पढ़ा था, आजकल मैं थोड़ा पढ़ने भी लग गया हूँ।
अच्छा, क्या पढ़ रहे हैं आप आजकल?
जो भी इतना क्यों पूछा यार।
<laughs>
<laughs> नहीं, मैं ये जो भी बड़े बड़े जो मैं समझता हूँ जो बड़े हैं लोग हैं जिन्होंने कुछ किया है, ठीक है, तो उनकी जीवनी वगैरह पढ़ता हूँ कि उन उनको भी भाई परेशानी आई होगी, वे कैसे कम बैक, उन्होंने कैसे कम बैक किया है, ठीक है, वे कैसे देखते हैं सिचुएशन को, जब दुख का टाइम आता है तो उनको कैसे देखते हैं और कैसे उनसे बाहर आते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ। हम्म।
तो उसमें एक ने लिख रखा था कि भाई खिलाड़ी था उसका रनिंग का,
ओके। ठीक है।
तो बोला कि भाई एक उसका दूसरा दोस्त था कि भाई मैं तेरा दोस्त हूँ, बोला तू मेरा दोस्त है, तू रनर है?
हम्म।
बोला नहीं, मैं तेरे स्कूल में था, स्कूल टाइम में छोड़ अब की बात करना है।
<laughs>
बोला नहीं रनर तो नहीं, बोला रनर का दोस्त रनर ही हो सकता है।
ओके।
तो फिर उसने पूरा नीचे वो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है कि भाई अगर आप एक रनर बनना, अच्छा रनर बनना चाहते हो ना, तो आपका सर्कल रनर का ही होना चाहिए।
हम्म।
हम्म कि वो ही आपको, मतलब अगर आप कुछ गलत करना चाह रहे हो ना तो वो आपको बता देगा कि ये गलत है हमारी रनिंग के लिए।
मतलब
अगर मैं बॉडी बिल्डर हूँ तो मुझे बॉडी बिल्डर ही दोस्त, अगर अच्छा कुछ करना है तो उनके साथ सर्कल में रहना पड़ेगा।
हम्म।
जैसे आजकल हम चीट मील कर लेते हैं, अगर मेरे साथ बॉडी बिल्डर होगा तो वो करने थोड़ी ना देगा, या फिर वो तो नहीं करेगा ना, और वो नहीं करेगा तो शायद उसका देख के मैं अच्छा ये नहीं कर रहा तो चल छोड़, मैं भी नहीं करूँगा, मैं भी वही खाऊंगा।
हम्म। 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 हाँ, संद संगति का असर पड़ता है।
हाँ, संगत का असर पड़ेगा।
मतलब इससे मैं इम्प्लीकेशन इस तरीके से ले सकता हूँ कि सेम माइंडसेट स्ट्रक जो हसलर hustlershive जैसे है, तो हसलर बंदा हसलर के साथ ही रह सकता है।
हाँ। हम्म हम्म
वो मेहनती बंदा मेहनती बंदे के साथ ही रह सकता है, आलसी बंदे के साथ उसकी दोस्ती होनी मुश्किल है।
हम्म। हाँ, ये हाँ,
या तो वो भी उसको आलसी बना देगा। <chuckles>
शेर शेर के साथ ही रहोगा, सिंपल भाषा यह अपनी।
ओके।
शेर शेर के साथ रहोगा।
हाँ।
अगर शेर के साथ बकरी आने की कोशिश करेगी वो तो उसने खा जाएगा, उसके साथ रहोगा थोड़ी ना।
हाँ। <chuckles> हाँ, ठीक है।
ठीक है।
तो उसमें इसका मतलब यही है कि पॉजिटिव स्ट्रॉन्ग अपने जैसे तगड़े बंदों के साथ रहो।
हाँ हाँ, तो तो हाँ, तो मैंने सर्कल चेंज किया फिर अपना, ये पढ़ने के बाद, और उसका रिजल्ट भी मिला मुझे यार, कि ये नहीं यार कि बात तो बात तो मैं कह दिया रिजल्ट मिला कि आप यार जो जैसे ए, कोई और बंदा है मेरी ड्यूटी का ही लगा ले, मेरा दोस्त है मेरी ड्यूटी का लगा ले, अगर मेरे को ज़रूरत पड़ेगी किसी चीज़ की, मैं कहूँ यार मेरी आज मैं डाइट नहीं बना पाऊंगा तू ले ये, और यार मैं तो चिकन बनाता है कुन्या, हमारे तो घर अलाउड ना है, वो मेरी क्या मदद करेगा।
हम्म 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 हम्म। <laughs> हाँ हाँ हाँ।
ठीक है, आप इसको वैसे मत लेना अरे कि भाई मेरी मतलब मेरी मेरा माइंड जो मैं सोच रहा हूँ ना उसको समझो, मदद क्या मदद करेगा।
हाँ जी, हाँ जी। हम्म हम्म
और मेरा दोस्त अगर बॉडी बिल्डर होगा, है दिल्ली पुलिस में है, कुलदीप नाम है उसका भी, ठीक है, मेरा टाइम नहीं होता, मैं लेट हो जाता हूँ कई बार, तो मैं उसको फ़ोन करता हूँ भाई आज मेरा टाइम नहीं है, मेरी डाइट लेकर आना है, चिकन लेकर आना है, इतना ग्राम।
हम्म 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 हम्म
तो बंदा इतना ही उतना ही ग्राम वेट करके बॉइल्ड करेगा और वेट भी करेगा कि भाई वो दो सौ ग्राम।
हम्म हम्म हम्म
तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ अगर बढ़ना है ना
हम्म। गोल अचीव करना तो उस जो आपको पॉजिटिव एनर्जी हो, आपके हेल्पिंग चीज हो, उन्हीं पे वो हो सकता है।
तो हाँ हाँ, शेर भी तो नबेर है ना कि शेर भी चार पांच मिल के कई बार तगड़ा शिकारी आ जाए तो चार पांच मिल के शिकार करेगा है ना।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
अरे वे कुत्ते लेके चले गए, वे उनकी हेल्प थोड़ी ना करेगा, वे तो उनने और पीछे खींचेगा,
<chuckles> सही। बिल्कुल बिल्कुल।
है ना। तो वो मेरा क्या हेल्प करेगा वो मेरा वो दोस्त, वो तो पहले हाथ खड़े कर देगा, हमारे घर में तो भाई सतगुरु का नाम ले रखा है और मैं तो तेरा चिकन ना ला सकता ना ला सकता भाई, ठीक से राम राम।
हम्म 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 <chuckles> हम्म
तो ये छोटी छोटी चीज़ें जो हेल्प कर सकता है ना, वो एक बॉडी बिल्डर ही बॉडी बिल्डर की हेल्प कर सकता है।
हम्म
उसको पता है कि ये चीज़ इसके लिए एक डाइट क्या मायने रखती है, एक टाइम का प्रोटीन क्या मायने रखता है।
हम्म हम्म। तो अभी उसमें आपने अब पॉजिटिव है, सर्कल बढ़िया है और आगे और बढ़िया रहेगा।
हम्म हम्म
लेकिन अब हम थोड़ी सी और दूसरी बात करते हैं कि आ, जैसे आपने दिल्ली पुलिस की बात करी, तो आप जाते हो वर्दी में और डिपार्टमेंट में, तो एक तो आपको क्या रिएक्शन मिलता है और क्या माहौल रहता है वहाँ पे?
हम्म
आपको एक अलग चीज़ें मिलती हैं, अलग एक रिस्पेक्ट मिलती है, या फिर क्या माहौल रहता है वहाँ पे?
हम्म
मैं एक वो जानना चाहता हूँ कि एक बॉडी बिल्डर जब यूनिफॉर्म पहन के, हमने इंटरनेशनली रोनी कॉलमैन को पुलिस के यूनिफॉर्म में देखा, तो इंडिया में आप हो उस लेवल के <laughs> तो क्या माहौल रहता है वहाँ पे?
हाँ, तो वर्दी में निकलता हूँ पहले तो रिएक्शन यही रहता है भाई, भाई देखते ही रह जाते हैं कि ये हाँ पब्लिक का ही
हम्म। पब्लिक का क्या रिएक्शन रहता है? <laughs>
मोस्टली देखते रह जाते हैं यार भाई। फिर हिम्मत के, हाँ भाई हिम्मत करके पूछ भी ले कि भैया वैसे ही कुछ एक्टिंग वगैरह है या आप हो ही दिल्ली पुलिस में?
आपसे डरते हैं या फिर आपके?
<laughs> मैं भाई मैं हूँ ही दिल्ली पुलिस में ही यार। वो
अच्छा, घबरा जाते हैं बंदे, डर जाते हैं।
हाँ पहले आ, आ, घबराने की तो ये बात है, जब कई बार जाते हैं बाहर मेट्रो में या वैसे भी, तो बोलने की बजाय बंदे पहले उसमें Instagram में फ़ोटो निकाल के पहले ही फेस के आगे रख देते हैं कि भैया आप यही हो ना?
<laughs> पुलिस की वर्दी और ऊपर से इतना मॉन्स्टर मास बंदा। हाँ। हाँ।
<laughs> मगर हाँ भाई मैं यही हूँ।
हाँ। तो आप रिस्पेक्ट मिलती है, लोग डरते हैं पर आ जाते हैं फिर भी बात करने।
मतलब हाँ हाँ
<laughs> फिर भी बहुत सारे, I am sure कि बहुत सारे रह जाते होंगे कि यार कभी बंदा गुस्से वाला हो या <laughs>
हाँ, थोड़ा सा हिचकी डर डरना तो शायद ठीक नहीं है, बट हिचकिचाना मतलब हिचकिचाते हैं कि भाई कैसे रिएक्ट करेगा।
हम्म, हाँ, हिचकिचाना, थोड़ा डर लगता है ना भैया यार, मॉन्स्टर मास, उनको ये थोड़ी पता है इस मॉन्स्टर मास के पीछे एक बहुत नाइस बंदा है। <laughs> बहुत डाउन टू अर्थ नाइस।
अ, हाँ, उनको ये नहीं पता ना कि मैं कैसे रिएक्ट करूंगा।
हाँ।
ये एक था, एक ने तो खुद आया नहीं, अपनी वाइफ भेज दी।
हाँ। <laughs>
<laughs> हाँ कि भैया मेरा हस्बैंड है और वो आपके साथ फोटो खिंचाना चाहता है, लेकिन थोड़ा हिचकिचा रहा है, डर रहा है।
अच्छा। ओके।
माँ को भाई भेज दे भाई खिंचवा। तो ऐसा कुछ नहीं है भाई।
भैया तो इतने शर्म आपसे हिचकिचा ज्यादा है, भैया हिचकिचाते हैं यार।
हाँ,
बिंदास आओ, इत- इतने डाउन टू अर्थ, इतने बड़े एथलीट होने के बाद भी इतने डाउन टू अर्थ हैं, पब्लिक में जाएं पकड़ लो, फोटो खिंचाओ, कभी मना नहीं करेंगे, गारंटेड है ना आप पे गुस्सा करेंगे।
हम्म
<laughs> चिल होके खिंचवाओ। और अभी एक चीज और मेरे को डिस्कस करनी थी कि अ, आजकल कुछ नए आइटम मैंने एक्सप्लोर करे हैं और लोगों ने भी एक्सप्लोर करे हैं खुलेआम, उनसे बॉडी जल्दी बनती बताई।
हम्म, जल्दी
हाँ हाँ, बहुत जल्दी कह रहे हैं कि बहुत तगड़ी बॉडी बन जाती है, बहुत जल्दी बन जाती है। तो उसमें दो चार चीजें मेरे को पता लगी कि मैगी से बहुत तगड़ी बॉडी बनती है।
तन तन तो बताई ना इतने दिन होली में।
हाँ तो मैं वही कह रहा हूँ यार, मेरे को पता लगी मैगी से बनती है, दारू से बनती है, वाइगरा से भी बनती है।
मैं
<laughs> आपने भी यूज करा है, मतलब ट्राई करिए।
नहीं, जो जो ये कह रहे हैं उनकी बनी
<laughs> वो कह तो रहे हमने ऐसी बनाई है।
कैसी बनी उनकी, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आपने उनकी बॉडी देखी है?
हाँ, हाँ मैंने तो देखी है, जिंदगी में मेरे को तो नहीं बनानी वैसी बॉडी <laughs> जैसी उनकी बनी हुई है।
बनी उनकी? <laughs> अरे मेरे भाई, इन सब चीज फिर कौन कौन मतलब क्यों हम ये प्रोटीन खा रहे हैं, क्यों बी सी ले रहे हैं, क्यों ग्लूटामाइन ले रहे हैं, क्यों चिकन खा रहे हैं, क्यों खा रहे हैं, क्यों अंडे क्यों खा रहे हैं हम, फिर प्रोटीन क्यों पी रहे हैं हम?
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
दिन का इतना तीन सौ साढ़े तीन सौ ग्राम ये प्रोटीन ले रहे हैं, फिर वैसा भी सप्लीमेंट में भी ले रहे हैं।
हम्म।
अगर इनसे मैगी से बनती तो मारते पहले तुम्हारे ये मेरा छोरा मेरे ख्याल से बॉडी बिल्डर बन जाएगा। वो तो मेरे तो बत्ती मैगी खा है, मैं तो खाता है ना, वो मैगी खाने लग रहा।
हाँ। बेवड़े लोग सबसे पहले बनेंगे दारू पी पी।
<laughs> तो भाई इन सब ये जो बकवास कर रहे हैं ना, इनकी बातों में मत आओ।
हम्म।
इन लाइफ में सिवाय ठगी के, ठीक है, कुछ नहीं किया, और वे अब भी ठग रहे हैं। इनने सिर्फ दो चार बेवकूफ़ों भरी बात करके अपने लाइक कमेंट कमेंट ये है, इन्हें चर्चा में बने रहना है कि इनका घर चलता रहो, इनकी कमाई का कोई साधन नहीं है, ठीक है।
हम्म।
ये खामा खा नहीं दिखा है, कोई कहीं तो वीडियो बना हुआ है गड्डी वड्डी अरे टर्म से टर्म कुछ ना प्रधान सौदा, ठीक से।
हाँ जी।
इनकी थोड़े दिन वीडियो ना चल लेंगी ना, ये उधार मांगते मैं दिखा दूंगा तने।
<laughs>
पीछे से जैसे ये बंद नहीं हुए थे प्रॉपर्टी डीलर, थोड़े दिन इन्होंने भी सफ़ेद कपड़े पहरे थे, कुर्ते पजामे, ये सारे सबके ऑफिस बंद हो लिए, ठीक है।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ। हम्म।
तो इनकी वीडियो ना चाहिए, इन्हें तो मजबूरी है यार ये बकवास करना।
बिजनेस ही हुआ है, लोग समझ नहीं रहे।
हाँ हाँ, बकवास करने दो और हंस लो तुम भी, मैं नू नहीं कह रहा इन्हें मत देखो भाई, बकवास कर रहे हैं हंस लो और ऊपर ने सरका दो।
हम्म। हाँ, एंटरटेन एंड मजे लो।
हाँ
<laughs> वो आपके मजे ले रहे हैं, आप उनसे ज्यादा मजे लो उनके।
भाई सीधी देख,
हाँ।
वे स्क्रीन पाए हंस लिए, गुट्ठे तो ऊपर कर दो, गुट्ठे तो नू कर दो तो ये गुट्ठा और किते कर दो, ठीक है।
हम्म। <laughs>
<laughs>
ऐसे करना है सिर्फ। आपका फेवरेट bodybuilder कौन है अभी? किसकी तरह आप बनना चाहते हो इस टाइम पे?
फेवरेट बोर्ड
यार मेरा वो इंस्पिरेशन है, मैं हल्का हल्का देख भी पा रहा हूँ कुछ कुछ स्टाइल में आपके, पर मतलब आपका इस टाइम पे फेवरेट कि ये मेरा, मेरे को आज के टाइम पे ये सबसे तगड़ा मस्त bodybuilder लगता है, एक नंबर।
एक तो मेरे को है ना दो इस टाइम पे बनना तो मैं खुद अलग से कुछ चाह रहा हूँ।
हम्म। Narender Yadav ही बनना चाह रहे हैं।
हाँ नहीं मैं अपना कुछ, हाँ मैं अपनी कुछ पसंद तो देखो, एक तो निक वाकर,
<laughs> पसंद, पसंद होगा। हम्म। हम्म। <laughs> म्यूटेंट।
ठीक है, निक वाकर म्यूटेंट, और एक दूसरा वो है एंड्रू जैक।
<laughs> हाँ, एंड्रू जैक्ड।
हम्म वो भी बहुत बढ़िया, उसकी मतलब अट्रैक्टिव है उसकी बॉडी, देख रहे हो जैसे जैसे इसकी उसकी सेम थोड़ी थोड़ी उससे ऐसी है जो फ्लेक्स व्हीलर था थे ना अपने, थोड़ा वो मतलब
एस्थेटिक है। हाँ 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 हाँ। फ्लेक्स व्हीलर या फिर शॉन रॉडन, उस टाइप का फ्लो था बॉडी में एक।
हाँ शोन रोडन तो थोड़ा सा ज़्यादा है ना फ्लेक्स व्हीलर, हाँ हाँ हाँ, मैं उसकी मतलब नाइन्टी तक उसकी मिलती है, नाइन्टी परसेंट तक।
हाँ हाँ हाँ, फ्लेक्स व्हीलर टाइप, बिल्कुल ही एस्थेटिक। कौन लगता है इस बार कौन जीतेगा? किस पे आपका पैसा, किस पे है?
मेरा पैसा तो डायरेक्ट पे है।
डायरेक्ट पे। <laughs> फेवरेट आपके है नहीं, पर पैसा उस पे लगाया आपने।
<laughs> तो बॉडी तो यार जो उस- जिसका जिस जिस तरह का उसका स्ट्रक्चर है, जिस तरह की अभी वो ग्रोथ कर रहा है, उसकी लेटेस्ट वीडियो देखी हो तो आपने पता लग जाएगा, लेग्स की देखी है,
हम्म। हम्म, एक साल में उसने क्या खा लिया ऐसा यार, क्या बन गया वो एक ही साल में? डेरेक लंसवर्ड करके, हाँ टू वन टू खेलते थे पहले, आप उनकी पहले की वीडियो देख लेना और आज की देख लेना, क्या क्या करा होगा मेरे को समझ ही नहीं आ रहा भैया, आप थोड़ा सा एक्सप्लेन करो ना, या आप भी, आपके भी ऊपर से है।
हम्म हम्म मेरे ऊपर से है भाई, वो तो है नहीं बता सकता है क्या किया उसने।
हाँ, एनी रैमबॉर्ड बता सकते हैं भाई वो उन्होंने क्या क्या ही घुट्टी घोल के पिलाई है उनको।
अ, लेकिन जो हम्म, लेकिन इतना इतना चेंज, इतना चेंज, इतना
<laughs> एक साल में इतनी इम्प्रूवमेंट्स, जबरदस्त। लेग्स देख के तो दिमाग खराब ही हो जाता है।
खराब खराब खराब।
<laughs> पहले ही Olympia में सिल्वर मेडल लिया है इस साल।
मांस मांस में सबसे ज़्यादा बिग रहमी की थी ना भाई, कंडीशनिंग नहीं थी, लेकिन ये भी बार वो मांस में भी फैल कर देगा उसको।
हम्म, हाँ जी हाँ जी। हम्म, इस बार तो शायद नंबर वन डेरेक ही बन जाए।
हम्म,
अभी हमें बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है और मेरे को लगता नहीं कि आज के podcast में आपसे, क्योंकि आपसे आपके पास इतना कुछ है बात करने के लिए, इतनी कुछ चीज़ें हैं कि मतलब हम चलते ही जा रहे चलते जा रहे और ख़त्म ही नहीं हो रही है बातें। तो पार्ट टू शायद हमें करना पड़ेगा काफ़ी जल्दी और वो करेंगे, बट आज के लिए हम क्लोज करते हैं। कुछ रैपिड फायर क्वेश्चन करते हैं, शॉर्ट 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 करते हैं मज़ेदार से, और फिर आज के लिए क्लोज करते हैं।
अच्छा।
तो आ, दो तीन क्वेश्चंस मेरे को आए थे, आपके बहुत सारे फैंस ने पूछे थे, तो उनको निपटाते हैं।
हम्म।
और एक क्वेश्चन आया था कि आपका परफेक्ट डे क्या होता है, कि आज मेरा परफेक्ट डे है, आज मेरे हिसाब से चीज़ें हुई हैं, तो आप क्या चाहते हैं कि सुबह उठते ही शाम तक ऐसा दिन होना चाहिए मेरा, तो वो दिन क्या है?
मेरा हर दिन वो परफेक्ट दिन है जिस दिन मेरा वर्कआउट अच्छे से हो, मैं डाइट अपनी कंप्लीट कर पाऊँ, जितनी भी मैं मील लेना चाहता हूँ उतनी मील ले लूँ, प्रॉपर रेस्ट कर लूँ और कार्डियो का टाइम निकल जाए मेरा।
<laughs>
<laughs> जिस दिन ये सारी चीज़ें हो जाएगी ना, वो मेरा परफेक्ट डे है। क्योंकि इसमें कुछ ना कुछ है ना रह ही जाता है थोड़ा बहुत।
हम्म
जैसे कार्डियो मुझे दस हज़ार स्टेप करने हैं, कभी वो आठ हज़ार रह जाते हैं, कभी नौ हज़ार।
हम्म हम्म।
जिस दिन वो दस हज़ार हो जाए, वाह भाई हाँ आज परफेक्ट डे हो गया।
आज परफेक्ट है।
हाँ।
नाइस।
हाँ।
एक क्वेश्चन और एक बंदे ने पूछा कि यार भैया इतना हार्ड ट्रेन करते हैं, ऐसी चीजें करते हैं, तो जब आप ट्रेन करते हो आपकी मसल क्या, आप क्या सोचते हो कि आपकी मसल आपको क्या कह रही होगी चीख चीख के?
हम्म हम्म। कि मसल यही कह रही होगी कि भाई मैं दरअसल एक्सरसाइज करता हूँ ना, तो मेरा फोकस होता है कि माइंड और मसल का कनेक्शन हो, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
इसमें मैं ये भूल जाता हूँ कि माइंड माइंड के साथ साथ मसल का ईयर का भी कांटेक्ट होना चाहिए कि वो चीखे तो सुनाई दे।
हम्म। <laughs> तो क्या चीख रही है वो?
<laughs> तो तो तभी तो मैं सुनता ही नहीं।
हाँ। हम्म। बोलती रह तू, मैं पीटता रह।
वो मैं तो तू बोलती रहे, मेरा माइंड का कनेक्शन हो रहा है, ईयर का नहीं हो रहा है।
<laughs> मैं आवाज ना अनसुना कर देते हो।
आवाज आ ही नहीं रही यार।
<laughs> वो चीखती गिड़गिड़ाती रहती होगी। <laughs> एक क्वेश्चन और आया कि आज आप दिल्ली पुलिस में ना होते, bodybuilder ना होते तो क्या होते?
हम्म। अच्छा, वो bodybuilder भी ना होता
हाँ, ये दोनों प्रोफेशन होते ही नहीं तो क्या होते आप?
यार, दिल्ली पुलिस में ना होता और bodybuilder भी ना होता तो ये तो यार फिर मैं क्या होता ना, मैं देख इतना पढ़ा लिखा कि भाई दिल्ली पुलिस में ना होता मैं आई ए एस बन जाता या और हायर रैंक कोई भाई सी जी एल कर लेता, ठीक है।
<laughs> हम्म। हम्म।
और फिर तूने कहा मैं मेहनत करके bodybuilder ना होता, फिर तो ये एक ही ऑप्शन रह गया मेरे तो मजदूरी करता, रात ना हजार रुपये घर ले जाता, उन उसका फिर मैं राशन ले आता, दो बालक होते सरकारी स्कूल में पढ़ते होते, <laughs> रोज हजार रुपया खा के सो जाते, अगले दिन फिर ही हुए।
हम्म, क्या? एक पौवा।
<laughs> कित बचते हजार रुपए में पौवा की था।
<laughs> देसी।
अच्छा हाँ देसी का हाँ।
<laughs> आपको चांस मिले bodybuilding में एक्टिंग करने का, तो आपका फेवरेट कैरेक्टर कौन सा है कि यार ये ये रोल मेरे पे फिट करता है, ये मेरे को करना है?
एक्टर बनने का
हाँ, बॉलीवुड में कोई भी आपको ये कैरेक्टर की भाई कोई भी चुलबुल पांडे, सिंघम, कुछ भी या कुछ भी आपको ऐसा लगता है ये मेरे पे फिट करता है।
ना ना, अब पुलिस का रोल तो मैं कर सकता हूँ।
हाँ, आपको पसंद है कि इस रोल में मैं फिट हो जाऊंगा।
हाँ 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 व, व, वर्दी वर्दी में ना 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 आया चुलबुल पांडे नहीं, भोकाल वो देखा है है ना, वो रोल चाहिए मैंने।
कौन सा सिंघम, कौन सा चुलबुल पांडे? <laughs> हाँ जी, हाँ जी। हम्म हम्म, वो रोल चाहिए। सही।
उसने तो थोड़ी बहुत कमी रख दी थी पर मैं पूरा कर दूँ।
<laughs> मेरे को विश्वास है आप कर दोगे उसको पूरा।
<laughs>
आपको अ, सबसे अच्छा सॉन्ग वर्कआउट करते हुए सबसे मोटिवेशनल सॉन्ग आपका कौन सा है कि एक सॉन्ग ऐसा हो या आप जब भी डाउन फील कर रहे हो, कुछ भी डाउन फील कर रहे हो कि ये सुन के I am good to go और मैं फाड़ दूंगा आप सबके <laughs> जो सबसे ज्यादा मोटिवेट करता है?
ऐसा ऐसे तो कई सॉन्ग है जिनको मतलब एक बार कान में पड़ जाए तो मैं वहाँ आप मेरे पे कितने रैप लगवा ले, कई सॉन्ग है।
हाँ, जैसे कि?
ये तो हम हंसोगे।
नहीं नहीं यार।
एक वो है संजय दत्त का सॉन्ग है साकी साकी करके।
अच्छा जी।
हाँ। <laughs>
<laughs> सौकी सौकी।
दो हजार दो हजार बीस में वो इतना चढ़ रहा था माइंड पे कि वार्म अप ही ये गाना जब तक ना चला है वार्म अप स्टार्ट ही नहीं।
<laughs> हाँ। ओके।
पहले गाना ये चलाओ फुल आवाज में, फिर वार्म अप स्टार्ट करेंगे, फिर तुम कुछ चलाते रहियो, फिर मैंने जरूरत नहीं।
<laughs> तो आप रिकमेंड करते हो सबको भाई साकी साकी में वर्कआउट चालू करो?
<laughs> ना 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 भाई, वो तो सबकी अपनी चॉइस है, मेरा ही होता
<laughs> आपका all time favourite bodybuilder कौन है, आपको हमेशा से अच्छा लगता हो?
फिलित।
फिलीत, नो डाउट।
हम्म पर पता ना क्यों उससे एक थोड़ा सा अटैचमेंट सा अलग है। ये जैसे मैंने बोला सबसे अच्छा कौन सा अलग है भाई, निक वाकर ये है, अच्छे लग रहे हैं अब, हाँ अब ये अच्छे लग रहे हैं, लेकिन जब वो आओगा तो वो ही है फिर।
ये तो प्रेजेंट के फेवरेट हैं, हाँ। Okay, all time favourite
हाँ, वो stage पर आ गया फिर मैं उन्हें ना देखूं।
क्या चीज, मतलब स्टाइल पसंद है या डेडिकेशन पसंद है या फिजिक पसंद है, क्या पसंद है उसका?
सब कुछ उसका तो कुछ भी देख ले यार।
okay।
उसका मतलब फिजिकल ये तो कुछ सेवन टाइम है यार, ये तो इन पे तो कमेंट कर ही नहीं सकता कोई भी।
हम्म। बिल्कुल।
उसका एटीट्यूड देख ले, उस जैसी पोजिंग मैंने तो लगता ना किसी ने करी होगी।
हम्म।
मतलब उसकी एंट्री लेना ही ये कहता था कि मैं ही जीत के जाऊंगा यहाँ।
हम्म, डोमिनेंस थी स्टेज पे।
हाँ हाँ, उसका पोजिंग का स्टाइल है, है ना।
परफेक्ट परफेक्ट।
हाँ
और जब वो बोलता है तो रोंगटे खड़े होते हैं थोड़े से ना।
हाँ। और कई बार है ना, अ, मन लग गया थोड़ी सिमेट्री है ना मेरी उस टाइम थोड़ी थोड़ी मैच करे।
हाँ।
<laughs> वो, वो अ, ना ना, ये सिर्फ मैं अपने खुशी खुशी होने के लिए कह रहा हूँ ये बात।
फील। हम्म। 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 तो आपका ड्रीम क्या है, मतलब हेड टू हेड जाना हो, यार मेरा ये ड्रीम है कि हेड टू हेड, फिलीप तो शायद अब कम बैक ना करे, पर इस टाइम
कम बैक कम बैक ना करे, पर मैं थोड़ा सा और थोड़ा सा चौड़ा होकर फिर एक बार फिर ये दूर जरूर जाऊंगा।
एक बार मिल के थोड़ा सा देखेंगे।
हाँ, मगर भाई है थोड़ी थोड़ी मनी तेरे जैसी।
<laughs> और इसमें अपना आज के टाइम पे हेड टू हेड जाना हो, जैसे आप कॉम्पीट कर रहे हैं, भगवान प्लीज वहां उस लाइन में खड़े कर देना, तो आपको हेड टू हेड जाना हो कि यार इसके साथ स्टेज शेयर करना है मेरे को, वो ड्रीम bodybuilder कौन सा है इस टाइम पे?
हम्म। Andrew Jack.
Andrew Jacked, उसके साथ वो चाहिए one to one comparison, Narendra Yadav Andrew Jacked, बहुत जल्दी शायद हो जाए।
हाँ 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 हाँ। हम्म।
अच्छा, एक और क्वेश्चन है, आपका फेवरेट फूड कौन सा है कि यार हम मेरे को ये कितना ही खिला लो, मेरा मेरा मन पेट कुछ नहीं भरेगा, एक खाना जो आपको बहुत पसंद है।
ये तो पूछना पड़ेगा,
किससे? <laughs>
आपको पूछना पड़ेगा कि किस कंडीशन में।
हाँ, कौन सा? नहीं, कभी भी आपको जैसे आपको मौका मिल जाए, हालांकि आप हमेशा
अब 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 मौका थोड़ा ना मिलेगा, अब तो मैं तैयारी पे हूँ।
तैयारी पे हो, बट मन आपका करता हो कि ये आप ऑब्वियसली अब तो आप प्रेप पे।
भाई देखो, अगर घर का घर में हूँ तो मुझे चूरमा कितना भी खुआ लो, ठीक है।
हम्म हम्म, अच्छा जी। हम्म।
चूरमा दाल अचार,
ओके।
ठीक है, ये मैं कितना भी खास।
दाल चूरमा अचार के साथ।
अचार, हाँ आम का अचार, हाँ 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 आम का।
हाँ, आम का ही चाहिए।
और अगर बाहर हूँ कहीं जा रहे हैं, मिठाई की दुकान मिल गई तो एक छैना टोस्ट नाम से आती है मिठाई, मेरी फेवरेट है वो, मैं बहुत खा सकता हूँ।
हाँ जी, हाँ जी। अरे वाह, कितनी खिला लो।
हाँ।
किसी को गिफ्ट करनी हो छेना टोस्ट दे देना।
<laughs> हाँ, ये मैंने बताई भी नहीं है।
<laughs>
<laughs> सुन रहे हो?
Perfect perfect. <laughs>
<laughs> जो ये रसगुल्ले लावे है ना उन खातर है यार।
रसगुल्ले वालों छेना टोस्ट पे आ जाओ भाई। परफेक्ट। एक ऐसी एडवाइस आपको लाइफ टाइम में मिली होगी यार, इसने आपको मतलब एकदम से अनएक्सपेक्टेड कि आपको उम्मीद ही ना हो और आपको ऐसी एडवाइस मिली होगी यार ये तो लाइफ चेंजिंग चीज बता दी इस बंदे ने।
एडवाइस नहीं, जो बताई थी, जो मैं ना मैंने पढ़ी है वो उसने उस, उसने मेरे इंजरी के बाद मेरा बहुत चेंज करा है, मेरे में बहुत ज़्यादा चेंज करा है मेरा, मतलब बदल दिया बाहर तक, मतलब जो है ना अंदर तक बाहर तक सब कहना,
हाँ हाँ, उसने आपकी लाइफ, आपने मतलब क्या हम्म
मतलब उसने बता दिया तेरे लिए इम्पोर्टेंट क्या चीज़ है और किस तरफ जाना है,
लाइफ में क्लैरिटी दे दी और धुंधले पाथ हटा दिए।
क्लियरिटी दे दी यार कि हाँ बात इस तक करनी है तो करनी है, ना करनी तो ना करनी।
हम्म। क्या आप अभी आप अपनी एक अ, जो आप जीना चाहते हो सपनों की जिंदगी जी रहे हो या अभी वो दूर है काफी?
नहीं, सपने तो अभी पूरे कहाँ हुए हैं।
अभी बहुत दूर है या पास है? कितना पास है कितना दूर है?
सपने पता है कैसे होते हैं?
हम्म
सपने होते हैं जैसे हम पहाड़ नहीं देखते हैं, अरे यो रहा,
हम्म हम्म, हाँ। <laughs>
और फिर मिलता है कौन है। <laughs> कितनी चाली जान बोला हाँ आ जाएगा थोड़ी देर में, एक घंटे में, दो घंटे में, कल मैं पहुंच जाएंगे,
हाँ हाँ, फिर वो और आगे चला जाता।
फिर वो और आगे चला जाए। <laughs> तो सपना हमने दिख रहा है, पैर हमारे सही सलामत है, चलते जा रहे हैं
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, कितने दिन में गोल बनाया अचीव करने का? सपना क्या है और कितने दिन में वो आपने टारगेट सेट करा है, या फिर आपको ये है कि मेरे को लगे रहना है?
भाई। आज मिलो कल मिलो, एक महीने में, एक साल में मिलेगा ज़रूर।
क्या है वो सपना?
Olympia स्टेज शेयर करना है किसी की भी साथ।
<laughs> Olympia स्टेज पहुंचना है,
<laughs> स्टेज पे जाना है,
कुछ भी करके,
कुछ भी कर।
कुछ भी दाव पे लगा सकते हो उसके लिए।
हमारे पास सब कुछ लगा रखे है, कुछ है भी ना हमारे दौरे
हम्म
रिश्ते बत्ती के लगाए करे
हम्म हम्म।
भाई। जवान
कितनी मुसीबत आ जाए, कितना कुछ आ जाए,
जवानी जिंदगी तो लगाए करे, जवानी तो लगा दी, थोड़े बहुत दिन और है वे भी लगा देंगे।
<laughs> जाना वही है, कितनी मुश्किल आ जाए, हालांकि बहुत सारा स्ट्रगल देख लिया।
<laughs> जाना वही है। मुश्किल तो रोज आओगी यार, कौन सा दिन आसान है मेरे तो यही बात बता दे।
हम्म।
कोई एक दिन आसान बता दे, कोई एक ट्रेनिंग आसान बता दे। कोई नू कहा ना कि भाई लेग की ट्रेनिंग मेरे ये हार्ड होती है और बाकी ये कोई सी जो ट्रेनिंग तुमने लाइट लागती हो ना, मेरी गल करके देख लो एक बार, बेरा लाग जाएगा।
आपकी ऐसी कोई मेमोरी जो आपको लगता है कि पास्ट में
मेरी मेमोरी तो बहुत कमज़ोर है।
<laughs>
<laughs>
फिर भी कोई ऐसी चीज जो आपको लगता हो कि यार ये चीज, अ, आप इस चीज ने आपकी अपार्ट फ्रॉम जो आपने पढ़ा कि इस चीज ने आपकी लाइफ बदल दी, कुछ ऐसा इंसिडेंट हो गया हो?
हाँ। ना ना ना, पहले भी दूसरे बेशरम थे, आज भी बेशरम है।
ऐसे कोई नहीं,
<laughs> बदले तो है ना हम, है ना।
कोई चीज नहीं बदल सकती।
हाँ। पहले भी बेशरम की डाला लाग रहे थे इस काम में, आज भी लाग रहे हैं।
हाँ,
किसने बदले हम, किसने भी ना।
हाँ, सेट है,
हाँ, सेट है मामला।
परफेक्ट।
अरे कोई बदलना ना होगा हम दूसरे उन्हें बदलता ही। <laughs>
लाइफ का सबसे बड़ा कॉम्प्लीमेंट आपको जो मिला हो, या आपको लगता हो कि यार हाँ मैंने कुछ अचीव करा है, वो मोमेंट ऐसा कुछ हो।
जो मैंने चाहा वो भी अचीव करे ना, जिस दिन हो जाएगा ना उस दिन इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दूंगा मैं।
<laughs> मैं इंतजार कर रहा हूँ कि काफी जल्दी में मेरे को आंसर मिल जाए।
हाँ, शायद बहुत जल्दी मिलेगा।
हम्म, उम्मीद करते हैं। तो अभी बातें ख़त्म हो नहीं रही है, मेरे पास और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जबकि मैं इतने सालों से भैया के साथ हूँ और रोज़ मिलता हूँ, फिर भी मतलब आज भी मेरे पास इतने क्वेश्चंस है, इतना कुछ है, इतने बड़ा शरीर ही नहीं है, उसके अंदर भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप कभी बैठोगे इनके साथ, हालांकि मेरे साथ, मेरे हिसाब से इतना थोड़ा सा हिचकिचाते हैं नए बंदों के साथ घुलने मिलने में और थोड़ा सा बातचीत करने में, बट जब आप इनके साथ कंफर्टेबल हो जाओगे, इनके पॉजिटिव सर्कल में आ जाओगे, वो जो सर्कल है उसमें आप एंटर हो जाओगे, तो आपको लगेगा यार ये इंसान के पास कितना कुछ है बताने को और कितना कुछ नॉलेज है, एक्सपीरियंस है, कितनी पॉजिटिविटी है इसके पास कि जो एंडलेस है, इनफाइनाइट है, कि कितना ही आप कितने ही अंदर चले जाओ और गहरा और गहरा बंदे, बहुत गहरे बंदे हैं, मतलब बड़े बड़े नहीं, गहरे भी बहुत हैं, उसके अंदर गहराई भी है।
<laughs> हम्म। <laughs> अरे वो
तो मैं चाहता हूँ कि भैया हम दोबारा एक podcast करें। आज का podcast बहुत बढ़िया रहा, मैं मुझे लगता है कि मैं इतना मोटिवेट हुआ हूँ तो शायद और लोग भी मेरी तरह मोटिवेट हों और लाइफ में और हसल करें और आगे बढ़ें और नेवर गिव अप, जैसे आपने नेवर गिव अप एटीट्यूड दिखाया, वो एटीट्यूड हर कोई बंदा अगर अपना लेगा तो मेरे हिसाब से
हम्म ये तो ये तो रहना ही चाहिए, रहना।
हम्म
और मेरा भी एक्सपीरियंस वही पहले podcast का बहुत अच्छा रहा।
हम्म
ठीक है, एक मतलब नई चीज़ तो है, एक और चीज़ सीखने को मिली, तो बहुत अच्छा लगा यहाँ आके भाई।
हम्म।
मतलब एक तरीके से इतनी लंबी खुद के बारे में बात करना, दूसरों को बताना, तो देखते हैं अगर एक बंदा या दो बंदे भी इंस्पायर हो पाए तो मेरे लिए बहुत अचीवमेंट होगा ये, मतलब बहुत बड़ी बात होगी मेरे लिए।
एक दो नहीं, लाखों बंदे इससे इंस्पायर होंगे। और मैं होप करता हूँ कि आप बहुत जल्दी उस ड्रीम स्टेज जो हर एक bodybuilding इंडस्ट्री के, फिटनेस इंडस्ट्री के हर एक बच्चे को ड्रीम लगता है, उस ड्रीम को आप रियलिटी में कन्वर्ट करके बहुत सारे लोगों को पाथ दिखाओ कि हाँ, इंडियन जेनेटिक्स, इंडियन बंदा उस स्टेज पे भी वो चीज़ कर सकता है जो अब तक हम सिर्फ सपनों में सोच रहे थे।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल, मैं पूरी पूरी कोशिश करूँगा शायद जल्दी से जल्दी इस चीज़ को पूरा करने की, और बाकी देखते हैं भगवान की जो मर्जी होगी भाई।
हम्म। <laughs> चलो भैया, अभी हम इसको क्लोज करते हैं, बट उससे पहले हमारे पास एक गिफ्ट है।
ठीक है भाई।
टीम मार्कफिट के साथ हमने मिलके एक स्पेशल गिफ्ट आपके लिए प्लान करा था और ये गिफ्ट है, और मैं चाहता हूँ कि आप सबके सामने इसको ओपन करें और देखें और हमें बताएं कि आपको कैसा लगा ये।
अरे अरे भाई, बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs> तो इसके अंदर एक गिफ्ट है, आप उसको प्लीज़ निकाल के अनबॉक्स कीजिए। बर्थडे वाली फीलिंग आ रही है क्या?
हम्म, हम्म, हम्म,
<laughs> देखिए प्लीज़ एक बार खोल के कैसा लगा आपको।
और <laughs> ये तो मेरा फेवरेट दे दिया है।
<laughs> मैं चाहता हूँ कि मैंने देखा आप कुछ दिन से वो फॉलो कर रहे हैं किसी को, तो उसको मेरे को लगा कि और बेटर उस चीज़ को बना के हम देखें।
है? हाँ, ये पैर <laughs> ना ना, वो Narender Yadav नाम भी लिख रहे हैं।
<laughs> ट्राई करते हैं, डाले इसको चेंज करें आज ही।
हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
मैं हेल्प करूं या आप पहन लेंगे?
हाँ, एक मिनट, खड़ा हो जाऊं मैं?
नहीं नहीं, आप बैठे रहो, मैं ये निकल जाएगा ना गले से, ढीला हो ये मैं इसको बेस्ट विशेज, ये हमारी तरफ से बेस्ट विशेज है कि बहुत ही जल्दी वहां पहुंचे आप जहां हर एक बच्चा ड्रीम कर रहा है।
हैं? हाँ, यूँ तो वैसे ही निकल जाएगा। भाई।
कैसा लगा आपको?
बिल्कुल बिल्कुल भाई, बहुत बढ़िया। सही है।
Thank you भैया।
कैसा लगा भाई, आप भी बताना।
<laughs>
बहुत बहुत thank you भाई साहब।
thank you very much भैया। अरे भैया thank you very much.
<laughs>
आप ऐसे ही हमें इंस्पायर करते रहें और आपकी जर्नी में हम ऐसे ही जुड़े रहेंगे और ऐसे ही आगे बढ़ते रहेंगे।
नहीं नहीं, बिल्कुल साथ रहेंगे।
और बहुत जल्दी बहुत जल्दी हम दोबारा एक podcast करेंगे, क्योंकि वैसे ही मैंने आपको बता दिया इस इंसान के अंदर इतना कुछ है, तो हमें लालच है बहुत ज़्यादा इनसे लेने का कि यार और नॉलेज ले ले, मन ही नहीं भरता।
और जो भी <laughs> चलो ठीक है भाई, बिल्कुल ज़रूर मिलेंगे दोबारा जब भी भाई बुलाएंगे।
जब भी भैया के पास टाइम होगा, क्योंकि दिल्ली पुलिस, बहुत दो beautiful kids, family, body building, इतना सब कुछ भैया करते हैं, तो टाइम बहुत कम रहता है, तो हम खींच के लेके आना पड़ता है।
अ, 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 हाँ, थोड़ा सा टाइम तो मैनेज करना पड़ता है बाकी।
हाँ, तो जब भी भैया को हम पकड़ पाए तो पकड़ के लेके आएंगे और और ज़्यादा नॉलेज शेयर करेंगे। तब तक के लिए thank you very much, thank you for coming on the channel. And this is our first podcast, पर उसके बाद हम बहुत सारे ऐसे podcast लेके आएंगे जहाँ पे बहुत सारे हसलर्स जिन्होंने इतना हसल किया लाइफ में और हसल करते ही जा रहे, रुक ही नहीं रहे और हमें इंस्पायर कर रहे हैं, तो उसको और लेके आएंगे चैनल पे।
हम्म।
Keep subscribing to the channel. We will be posting podcast every Friday. हर एक हफ्ते एक नया podcast लेके आएंगे। Till then, thank you very much, thank you for joining and peace out.
जय हिंद।
जय हिंद।